सो हेलो गाइस, आज मैं आपके सामने एक new series को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ जो अभी अभी न्यू रिलीज हुई है और ये सीरीज भी सोल लैंड और परफेक्ट वर्ल्ड सीरीज की तरह होने वाली है जो आप लोगों को बेहद पसंद आएगा। और मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो अब और बात ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो की और इस सीरीज की शुरुआत में हम एक लड़के को देखते हैं जो एक बीस्ट के साथ लड़ाई कर रहा था। यहाँ हमें उस लड़के का नाम डेव पता चलता है। वह बीस्ट लगातार डेव के ऊपर अटैक कर रहा था, लेकिन बीस्ट के अटैक से आसानी से बच जाता है और उसे एक लात मारकर दूर भेज देता है, जिससे वह बीस्ट पत्थर से जाकर टकराता है। इसके बाद डेव एक हैमर के पास आता है और कहता है कि आखिर मैंने इसे 10 साल के बाद हासिल कर ही लिया। और तभी दूसरी तरफ हम एक लड़के और एक लड़की को फाइट करते हुए देखते हैं। यहाँ हमें लड़की का नाम टीना और लड़के का नाम मैक्स पता चलता है। वो लोग एक दूसरे पर हमला कर रहे थे और उन दोनों की पावर बहुत ज्यादा थी, जिससे कोई भी हार नहीं मान रहा था। फिर से हम डेव को देखते हैं और वो कह रहा था, इतने सालों की मेहनत के बाद तुम भी तुम्हें हासिल कर ही लूंगा। ये कहते ही वो वेस्ट हैमर को उठाने की कोशिश करता है, पर वो हैमर जमीन में गड़ा हुआ था, इसलिए वो बाहर नहीं निकल रहा था। ये देखकर डेव अपनी पावर का इस्तेमाल करता है और हैमर में एक पंच मारता है। हम देखते हैं उसके पंच में इतनी पावर होती है कि जमीन में और पहाड़ में दरारें आ जाती हैं और इससे पहाड़ टूटने लगते हैं। यहाँ दूसरी तरफ टीना और मैक्स एक दूसरे पर अटैक कर रहे थे, तभी मैक्स टीना के ऊपर एक पावरफुल अटैक करके उसे पीछे धकेल देता है और टीना से कहने लगता है कि मैं तुम्हारे ब्लड से आइस पॉइजन बनाकर उसे बेचूंगा और इसके बदले मैं तुम्हें पैसे भी दूंगा। ये सुन के टीना को उस पर गुस्सा आ जाता है, लेकिन वह घायल हो गई थी और इसी वजह से और लड़ नहीं पाती है। मैक्स उसे कहता है कि तुम इतना गुस्सा क्यों हो रही हो, मेरा प्यार तुम्हारे लिए इन बादलों की पहाड़ी की तरह है। वह ये सब बकवास कर रही होता है और कि तभी वहां पर एक पहाड़ टूटकर गिरने लगता है और इसका फायदा उठाकर टीना वहां से भागने लगती है। उसे भागते देख मैक्स भी उसके भी पीछा करने लगता है और तभी उस पहाड़ के ऊपर से डेव सीधा टीना के ऊपर गिरता है। अब वहां पर मैक्स भी आ जाता है और डेव के ऊपर अटैक करने लगता है, लेकिन डेव को उसके अटैक बहुत स्लो लग रहा था और तभी वह मैक्स को एक पंच मारकर बहुत दूर भेज देता है। टीना उसकी पावर देखकर शॉक हो जाती है कि ये लड़का कितना पावरफुल है। अब डेव उसे कहता है, लड़की तुम्हें मेरे होते हुए डरने की जरूरत नहीं है। पर टीना उसे बिना भाव दिए वहां से चली जाती है। टीना की जाते ही देख वहां जमीन पर एक ब्रेसलेट दिखाई देता है और वो उसे उठाता है और तभी उसे हैमर की याद आने लगती है, जिससे वो जल्दी से हैमर के पास जाने लगता है। वो देखता है पहाड़ टूट रहा था और फिर डेव कहता है कि यह मेरे पास आखिरी मौका है और मुझे इस हैमर को उठाना ही होगा। ये कह के डेव हैमर को उठाने की कोशिश करता है, लेकिन हैमर की जगह उसका हैंडल निकल जाता है और तभी हैमर में से एक लड़की की आवाज आती है। तो आवाज कहती है कि फाइनली यहाँ कोई आ गया है। डेव यह सुनकर हैरान हो जाता है कि एक हैमर कैसे बोल सकता है। हैमर उसे कहती है, इतने सालों में मुझे कोई यहाँ से बाहर निकालेगा। और डेव से कहती है कि तुम खड़े होकर क्या सोच रहे हो, जल्दी से मुझे यहाँ से बाहर ले चलो वरना हम दोनों यहीं इसी पहाड़ में दब जाएंगे। डेव हैमर को जल्दी से उठाकर बाहर भागने लगता है और भागते हुए डेव उसे हैमर को बाहर ले आता है और वो बहुत ज़ोरों से चिल्लाता है कि फाइनली मैंने 10 साल की मेहनत के बाद इसे हासिल कर ही लिया और मैं अब इमॉर्टल बनने जा रहा हूँ। डेव यह कह रहा था कि उसे एक आवाज़ सुनाई देती है कि तुम अपनी बकवास बंद करो और जल्दी से उस हैंडल को हैमर में लगाओ। ये सुनकर डेव उस हैंडल को हैमर में लगाता है और उसको ऐसा करते ही हैमर में से एक रोशनी निकलती है और जिससे कि एक लड़की बाहर आती है। अब डेव उस लड़की को देखने लगता है और उसके चारों तरफ घूमने लगता है और मन में सोचता है कहीं ये हैमर एक फेरी तो नहीं है। वो लड़की के पास जाकर उससे पूछता है कि क्या तुम लेजेंडरी गॉड डिंग हो। वो लड़की उसे मना करती है और उसे कहती है कि मैं तो बस एक लिटिल गर्ल हूँ जो हैमर में सील थी। डेव फिर से पूछता है क्या तुम्हारे पास कोई स्पेशल स्किल है या फिर तुम किसी गुप्त मार्शल आर्ट के बारे में जानती हो। वो लड़की कहती है कि तुम अपनी ख्याली दुनिया से बाहर आओ और मेरे पास ऐसा कोई भी पावर नहीं है। अब डेव सोचता है कि इस लड़की को तो कुछ भी नहीं पता और फिर उसे वापस हैमर में जाने के लिए बोलता है, जिससे वो लड़की हैमर में जाने लगती है और डेव को बताती है कि अगर तुम मुझे वापस बुलाना चाहते हो तो बस हैमर को क्लिक कर देना और मैं वापस आ जाऊंगी। और फिर डेव हैमर को उठाकर वहां से जाने लगता है और कहने लगती है कहीं मैं 10 साल इस हैमर को पाने के लिए खराब तो नहीं कर दिया।
डेव अपने घर आता है तभी उसकी मदर उसे देखकर बहुत खुश हो जाती है और उसको गले से लगा लेती है और फिर डेव से कहती है कि तुम जिस काम के लिए गए थे फाइनली वो पूरा हो गया और अब बहुत ताकतवर बन गए हो, इसीलिए अब तुम्हें सब बताने का समय आ गया है। फिर वो डेव से कहने लगती है कि मैं तुम्हारी रियल मदर नहीं हूँ और जिसने तुम्हें जन्म दिया वो लेडी कोई और है। तभी डेव कहता है मदर आप ये क्या कह रही हैं, आज आपको क्या हो गया है। और तभी उसकी मदर उसे रिस्पेक्ट देते हुए कहने लगती हैं कि तुम एक रॉयल फैमिली के प्रिंस हो और मैं पिछले 10 सालों से इस दिन का इंतज़ार कर रही थी कि तुम्हें सच बता सकूं। और डेव से कहती है तुम्हें अपने फादर से बदला लेना होगा, पर इससे पहले तुम्हें वेस्ट की रॉयल मैजेस्टी को पुनर्स्थापित करना ही होगा। अगले सीन में हम एक किंग को देखते हैं और तभी वहाँ पर एक लड़की आती है जो उसकी बेटी होती है और इसका नाम सिया होता है। फिर सिया अपने फादर से पूछती है कि आपने मुझे इतनी जल्दी में यहाँ क्यों बुलाया। तो उसके फादर उसे बताते हैं कि माउंटेन से बल्केरी हैमर गायब हो गया है और तुम्हें वहाँ जाकर पता करना होगा हैमर को कौन लेकर गया है। सिया यह सुनकर शॉक हो जाती है और कहती है कि पिछले 500 सालों में उस हैमर को कोई हिला भी नहीं पाया और अब वो हैमर कौन ले जा सकता है। तभी उसके फादर कहते हैं कि मैं अब बहुत थक गया हूँ और मैं आराम करना चाहता हूँ और तुम चोयो माउंटेन में जाओ और छानबीन करो कि हैमर कहाँ गया है। ये सुनकर सिया वहाँ से जाने लगती है और तभी उसके पास एक आदमी आता है और पूछने लगता है कि किंग ने आपको इतनी जल्दी में क्यों बुलाया था।
सिया उसे बताती है कि चुइन माउंटेन में से हैमर कोई ले गया है। ये सुनकर वो आदमी भी शॉक्ड हो जाता है और कहता है इतने सालों में हैमर को कोई हिला भी नहीं पाया, अब कौन आ गया है जो हैमर को अपने साथ ले गया। और कहता है उस हैमर के जाने के बाद हम मुसीबत में आ सकते हैं। अब सिया कहती है कि मुझे वो हैमर किसी भी हालत में ढूंढना होगा। अब थोड़ी देर में सिया एक जगह जाती है और वहाँ पर एक आदमी को बुलाती है और उसे कहती है कि चुयो माउंटेन से हैमर गायब हो गया है और तुम्हें वहाँ जाकर पता करना होगा कि वो हैमर कहाँ गया है। तभी वो आदमी वहाँ से हैमर के बारे में पता करने के लिए रवाना हो जाता है। और फिर अगले सीन में हम डेव और उसकी मदर को देखते हैं। वो डेव को बताती है कि शेनवू की बैटल में पेंगलोई ने अपने अंकल को थ्रोन में बैठने में मदद करी और इसके बाद जेंग्यू किंगडम और 12 स्टेट में उनका सम्मान किया जाने लगा। फिर डेव अपनी मदर से कहता है कि आप मुझे ये स्टोरी बचपन से सुनाती आ रही हैं। उसकी मदर कहती है मैंने तुम्हें सारी बातें नहीं बताई और जब मैं जो तुम्हें बताने जा रही हूँ तुम्हें उसे गौर से सुनना होगा। जब वॉर शुरू होने वाली थी तब क्वीन ने ड्रैगन सन को जन्म दिया और उसके बाद वो मर गई और वो ड्रैगन सन तुम हो और तुम सभी ने तुम शैतान का पुत्र समझा और तुम्हारे पिता ने तुम्हें एक्सपर्ट नहीं किया और तुम्हें एक मामूली इंसान को सौंप दिया गया, पर तुम एक मामूली इंसान नहीं हो। तुम्हारा नाम तुम्हें अपनी विरासत में मिला है और बचपन में तुम्हें जिससे सौंपा गया था वो लेडी मैं ही हूँ। अब डेव कहता है कि अगर वो मुझे नहीं चाहते मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता और आप मेरी मदर हमेशा रहोगी। उसकी मदर डेव को और भी बताती है कि जब वॉर ख़त्म हुई थी मैं तुम्हें तुम्हारे फादर के पास ले गई, पर उन्होंने मुझे सिल्वर और गोल्ड दिया और मुझे वहाँ से कहीं दूर जाने को बोला और इसके बाद मैं तुम्हें चोयो माउंटेन में लेकर आ गई और पिछले 10 सालों से मैं इस दिन का इंतज़ार कर रही थी कि कब तुम अपनी कल्टीवेशन पूरी करोगे और गॉड हैमर को लेकर आओगे और अब तुमने इतने ताकतवर बन गए हो कि अपने फादर और उन सभी से बदला ले सको जिन्होंने तुम्हारे साथ गलत किया। फिर तो दूसरी तरफ हम प्रिंसेस सिया को देखते हैं। वो कहती है कि सैकड़ों सालों से गॉड हैमर चोयो माउंटेन में था और अब पता नहीं उसे कौन ले गया है और मुझे जल्द से जल्द सारी सच्चाई का पता लगाना होगा।
देव उसकी माँ से कहता है कि वो कल ये गांव छोड़कर टैंक पैलेस में जाएगा और उसकी माँ को वहां के सिंहासन पर बिठाएगा। ये सुनकर उसकी माँ की आंखों में आंसू आ जाते हैं। फिर वो देव से पूछती है कि वो जो हैमर तुम्हें मिला था क्या उसमें तुम्हें बहुत ज्यादा पावर दी है, मतलब क्या अब तुम इमॉर्टल बन गए हो? फिर देव कहता है कि नहीं, शायद माँ आपको किसी ने बेवकूफ बना दिया होगा, तो वो तो सिर्फ लकड़ी का मामूली टूटा हुआ हथौड़ा है। फिर वो उनको हैमर दिखाता है और उसकी माँ वो हैमर को देखती है कि वो तो टूटा है और फिर वो बेहोश होने लगती है।
फिर देव उन्हें बिस्तर पर लेटाता है और बताता है कि इस हैमर में से लड़की भी निकली थी। उसकी माँ को ये बात थोड़ी अजीब लगती है और वो देव से कहने लगती है कि तुम जिस काम के लिए जा रहे हो ये बहुत ज्यादा ही मुश्किल है और इसमें जान की भी बात आ सकती है और तुम अगर चले गए तो तुम्हारी फैमिली खत्म हो जाएगी, इसलिए तुम्हें जल्दी से शादी कर लेनी चाहिए। लेकिन फिर देव मना कर देता है और चला जाता है। फिर हम सुबह का सीन देखते हैं और जब देव अपने घोड़े पर बैठकर निकलने वाला है और अपनी माँ से कहता है कि मैं अच्छी खबर लूंगा, मेरा इंतजार करना, और फिर ये कहकर देव निकल पड़ता है। फिर हम देखते हैं कि देव की माँ कह रही है कि देख रही हो महारानी, हमारा बेटा कितना बड़ा हो गया है। फिर हम देव को देखते हैं और वो घोड़े पर जा रहा है और उससे आवाज आती है कि कोई लड़की कह रही है कि अच्छा तो तुम्हारी मम्मी चाहती है कि तुम्हारा एक बेटा हो। फिर देव घोड़े को रोककर देखता है तो उसे पता चलता है कि ये उसी हैमर वाली गर्ल की आवाज थी। वो लड़की कहती है कि मैं तुम्हारा ये सासू माँ का टास्क पूरा कर सकती हूँ। फिर देव कहता है कि वो तुम्हारी सासू माँ कब से हो गई, मुझे तो तुम्हारा नाम भी नहीं पता। वो लड़की सोचती है पर उसे खुद का नाम याद नहीं आता। फिर देव कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हें अब से गोल्डन हैमर बोलूंगा। फिर वो कहते हैं ठीक है तो मुझे एक नाम भी मिल गया है। फिर अगले सीन में देव एक राज्य के पास पहुंचता है पर उसे बाहर ही वहां से सैनिक रोक लेते हैं और कहते हैं कि तुम कौन हो, तुम्हें पता नहीं कि ये दो राज्यों की सीमा है। फिर देव वहां देखता है कि उस जगह का नाम ननवही है और बड़े कॉन्फिडेंट होकर कहता है कि इस राज्य के अंदर जाने से पहले तुम लोग मेरी शिंग शाओ शिंजी से इमॉर्टल्स पावर के सामने अपने घुटने टेक दो। पर वो एक सैनिक दूसरे से कहता है कि पहले ही हमारा एक बंदा गायब है, इसलिए हमें इसे पकड़ लेना चाहिए जिससे कि हमारी सैलरी पर कोई फर्क ना पड़े। फिर देव उन सैनिक में से माफी मांगने के कहता है और वो सैनिक उसे ही पकड़ ले जाते हैं। फिर थोड़ी देर बाद उसे होश आता है तो वो देखता है कि वो एक जेल में बंद है और वहीं पर वो हैमर गर्ल भी है और वो उसे कहती है कि उसे भूख लगी है। और फिर देव पूछता है कि लेकिन तुम उस हैमर से बाहर कैसे आई? तो फिर वो बताती है मैंने उन दोनों मूर्खों से कहा कि तुम इस हैमर पर हाथ फेरो, तो उन्होंने फेरा और मैं बाहर आ गई और मुझे उनसे पता चला कि उन्होंने तुम्हें कहाँ रखा है। फिर वो लड़की देव से कहती है कि क्या तुम घोड़े का वेस्ट उठाने का काम कर सकते हो? क्या? क्यों? कि मैंने सुना है कि इन्हें कोई इस काम के लिए कोई चाहिए। लेकिन देव कहता है कि क्यों घोड़े का वेस्ट उठाऊंगा। फिर वो सीन चेंज हो जाता है और हम देव को देखते हैं कि जो कि भूखा है और अगले राज्य को ढूंढने निकल पड़ा है। फिर वो सामने देखता है कि कोई दो लोग लड़ रहे हैं और वो दोनों और कोई नहीं टीना और मैक्स हैं। फिर मैक्स की नजर देव पर पड़ती है और वो उस पर दूर से ही अटैक करता है। और फिर हम देखते हैं कि टीना आसमान में छलांग लगाती है और देव भी उसे नहीं देख रहा होता है। और फिर टीना मैक्स का अटैक रोककर देव को बचाती है। फिर देव उसे पहचान जाता है और उससे कहने लगता है कि ये मैं हूँ, तुमने मुझे पहचाना, उस दिन वाला लड़का। फिर इतने में ही मैक्स अपनी सोर्ड से अटैक करता है पर देव उसे एक हाथ से ही रोक लेता है और ये कर टीना शॉक हो जाती है और सोचती है कि ये लड़का कितना ताकतवर है, पर ये है कौन।
फिर हम देखते हैं कि मैक्स कहता है कि मुझे अभी कहीं जाना है तो हम फिर कभी बात करेंगे। तो देव कहता है कि ठीक है, पर मैक्स देव के हाथ अपनी सोर्ड नहीं ले पा रहा था तो वो फिर से कहता है कि अच्छा तो मैं चलता हूँ। फिर देव कहता है कि ठीक है जाओ। फिर मैक्स को कहना ही पड़ता है कि अरे मेरी सोर्ड तो छोड़ो। फिर देव कहता है अरे मैं तो भूल ही गया था। और जैसे ही देव वो शॉट छोड़ता है तो मैक्स के बहुत ताकत से खींचने के कारण वो बहुत तेज पीछे को फेंका जाता है। फिर टीना देव पर तलवार तान देती है। फिर देव कहता है कि मेरे पास बहुत ताकत है और मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता। पर टीना नहीं सुनती और देव पर अटैक करने लगती है। देव सिर्फ उन अटैक से बचने की कोशिश कर रहा था, पर वो गलती से टीना को लात मार देता है और फिर टीना सीधे आसमान में उड़ जाती है। फिर देव जोर से चिल्लाता है कि मैं ये नहीं चाहता था। देव भूखा प्यासा एक जगह पहुंचता है और वो सोच रहा था कि वो लड़ाई में फंसने के कारण तो मुझे और भी भूख लग रही है। और फिर उसे वो ही हैमर दिखता है। उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आता है कि मैं इतनी तेज धूप में भूखा प्यासा चल के यहाँ आ रहा हूँ और ये यहाँ पहले से डला हुआ है। और फिर देव उस हैमर को लात से मारने लगता है और जोर जोर से उससे चिल्लाता है। फिर हम देखते हैं कि एक बुजुर्ग आदमी उसको चिल्लाते हैं कि तुम यहाँ शोर क्यों मचा रहे हो, पर वो मुझे मामूली आदमी नहीं लग रहे हैं। फिर हम देखते हैं कि देव उनसे इमॉर्टल बुक जिसमें कि इमॉर्टल्स के नाम होते हैं वो कहाँ ये पूछता है। फिर वो मास्टर कहते हैं कि तुम्हें वो क्यों चाहिए। फिर देव कहता है कि वो जानना आपका काम नहीं है, आप बस मुझे बताइए कि वो कहाँ है। फिर मास्टर कहते हैं कि अच्छा तो बिना कारण तो मैं तुम्हें उसका पता नहीं बताऊंगा। फिर देव उनसे कहता है कि मुझे बस उसमें ये देखना था कि मैं हॉर्स डंक उठाने के लिए एलिजिबल हूँ या नहीं। दरअसल ये काम देव इसलिए कर रहा था क्योंकि वो उस राज्य में रहना चाहता था और ये नौकरी कर कर वो वहाँ किसी के नजरों में नहीं आना चाहता था। फिर मास्टर उसे उस बुक के स्टोन के पास ले जाते हैं और फिर उसमें से एक कार्ड, फिर मास्टर उस कार्ड को देखकर कहते हैं कि मैंने तुम्हारे जितने कमजोर इमॉर्टल्स को कभी नहीं देखा। फिर देव फिर कोशिश करता है पर यही रिजल्ट आता है। फिर मास्टर कहते हैं कि हम तुम जैसे इमॉर्टल्स को फाट इमॉर्टल्स कहते हैं। फिर मास्टर देव को जहां वो रहते हैं उस जगह लाते हैं और फिर हम देखते हैं कि देव बहुत ही दुखी था। तो ये देखकर मास्टर उससे कहते हैं कि तुम चिंता मत करो, तुम उन लाखों इमॉर्टल्स कल्टीवेटर्स में से एक हो। फिर देव उन्हें चुप होने के लिए कह देता है। फिर मास्टर उसे कहते हैं कि अगर टीचर अच्छा हो तो स्टूडेंट भी अच्छा होता है और मैंने अपनी पूरी लाइफ में जो भी कुछ सिखाया है वो मैं तुम्हें सिखाने के लिए तैयार हूँ। और जब मैं इस दुनिया की शांति तुम पर छोड़ता हूँ। फिर वहाँ एक सैनिक आता है जो कि उनसे कहता है कि मुझे खबर मिली है कि आपको एक पार्ट इमॉर्टल स्टूडेंट मिला है। मास्टर कहते हैं हाँ। फिर वो सैनिक कहता है कि मैं सिर्फ ये बताने आया हूँ कि तेंग राज्य का वो हैमर चोरी हो गया है और ये पता नहीं चल रहा कि किसने उसे चुराया है। फिर सैनिक देव को देखता है और कहता है कि मुझे नहीं लगता कि ये उसे छू भी पाएगा और जाने लगता है। फिर देव वो हैमर उस सैनिक के पास फेंकता है और सैनिक गुस्सा हो जाता है, पर मास्टर उस सैनिक को रोक लेते हैं। फिर देव कहता है कि यही वही हैमर है, तो मास्टर और सैनिक दोनों बहुत ही तेज हंसने लगते हैं और सैनिक कहता है कि अरे भाई, इस बच्चे के दिमाग में भी कुछ प्रॉब्लम है शायद। और फिर वो सैनिक वहां से चला आता है और फिर मास्टर उस हैमर को इसे ही टच करता है तो वो हैमर बिल्कुल हिलता ही नहीं। फिर वो जल्दी से गेट बंद कर लेते हैं और देव से कहते हैं कि मैंने कभी आस नहीं छोड़ी थी, मुझे पता था कि तुम जरूर आओगे। फिर देव उनसे कहता है कि कहीं आपकी तबीयत तो खराब नहीं। फिर मास्टर कहते हैं कि मुझ में कौन हूँ। फिर देव पूछता है। फिर मास्टर उसे कहते हैं कि तुमने मुझे जरूरी ही कोई मामूली आदमी समझा होगा, पर नहीं, मैं इस स्कूल का हेड हूँ। पर देव जाने लगता है। फिर मास्टर उसे कुछ चीजें देते हैं, पर हमारे देव भैया को उन चीजों में कोई इंटरेस्ट नहीं था। वो वहां से चलते बनते हैं, पर मास्टर अपनी मैजिक से उसे पकड़कर तानते हैं और अपनी असली जगह से ले जाते हैं और रास्ते में बताते हैं कि वहां तुम कई चीज सीख पाओगे और स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन कर पाओगे और हमारे स्कूल में बहुत सी फेरिस भी है। तो अब देव बाकी की बातों को इग्नोर कर देता है और फेरिस की बात सुनकर उसके काम में घंटी बजती है। फिर अगले सीन में हम शेंग डायनेस्टी के राजा को देखते हैं और फिर उनके पास तेंग राज्य के राजा की बेटी, जिसे उन्होंने हैमर लेने भेजा है, वो आती है और राजा से कहती है कि हमारा हैमर चोरी हो गया है, मैं उसी सिलसिले में आपसे बात करने आई हूँ। फिर राजा कहता है कि वो तुम्हारा खजाना था और हमें उसमें कोई भी इंटरेस्ट नहीं है और अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि हमने लिया है तो तुम उसे ढूंढ लो, हम तुम्हें वो लौटा देंगे। फिर किंग उसे साउथ एरिया पर अभी तक के मिले ट्रेसर दिखाते हैं। फिर वो कहती है कि नहीं, इनमें से कोई भी नहीं है। फिर हम देखते हैं कि मैक्स वहां आता है और कहता है कि मैंने सुना है कि तेंग राज्य का प्रिंस यहाँ आया है, जो कि पेंगलाई की गोल्डन लिस्ट में टॉप 3 में है, कहाँ है रुओक सीहोंग। फिर आगे आके वो देखता है कि असलियत में वो लड़का नहीं एक लड़की है, पर होंग कुछ नहीं कहती और जाने लगती है। फिर हम देखते हैं कि किंग मैक्स से कहते हैं कि मुझे ये जानने की बहुत ज्यादा इच्छा हो रही है कि असलियत में किसने वो हैमर निकाला होगा, कौन होगा इतना ताकतवर। देव एक जगह पर बैठकर कल्टीवेशन कर रहा है और फिर कमरे में मास्टर आ जाते हैं, पर वो कुछ ज्यादा यंग लग रहे थे और देव को भी इस बात पर यकीन नहीं हो रहा था। फिर मास्टर बताते हैं कि मैंने अपने लाइफ के 40 साल तो तुम्हें दे दिए हैं और अब मैं सिर्फ 45 साल का हूँ और मुझे अपनी ये पावर किसी को देने के लिए एक सक्सेसर चाहिए। फिर देव पूछता है कि आपने ये पावर मुझे ही क्यों दी। ये सुनकर मास्टर कहते हैं कि मेरे साथ आओ और फिर वो उसे बाहर की ओर ले जाते हैं। फिर हम देखते हैं कि बाहर जाकर मास्टर देव से कहते हैं कि इस दुनिया में दो तरह के इंसान होते हैं। तभी देव बोल पड़ता है कि हाँ, आदमी और औरत। फिर मास्टर उसे चुप करा कर कहते हैं कि नहीं, एक इमॉर्टल्स और दूसरे मार्शल आर्टिस्ट।
और फिर मास्टर उसे बताते हैं कि जब इमॉर्टल और मार्शल आर्टिस्ट का मुकाबला नहीं हुआ था उससे पहले हर कोई मार्शल आर्ट सीखता था। फिर बैटल के बाद इमॉर्टल कल्टीवेशन का एक चालू हो गया और अब जिसे देखो वो यही करता है और एक बहुत बड़ा बेवकूफ़ भी चाहे तो स्ट्रांग बन सकता है। फिर देव कहता है कि क्या आप मुझे ही भी बेवकूफ़ कहने की कोशिश कर रहे हो? फिर मास्टर कहते हैं कि देखो अगर तुम बेवकूफ़ भी हो तो भी तुम 3 साल में आराम से मीडियम इमॉर्टल को पार कर दोगे। फिर देव कहता है कि आप मुझे अभी भी बेवकूफ़ कह रहे हैं। फिर मास्टर उसे आराम से बिठाकर बताते हैं कि इमॉर्टल पैदा नहीं होते और ना ही मार्शल आर्टिस्ट जन्म से मार्शल आर्टिस्ट होते हैं, उन्हें ये सब सीखने में 10 साल लग जाते हैं और मुझे देखो मैं पूरे 10 साल से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, मैंने कभी भी होप नहीं छोड़ी, मुझे कई ताकतवर योद्धा मिले पर तुम उनसे सबसे कमज़ोर हो, फिर भी मुझे तुम पसंद आए। मास्टर देव से कहते हैं कि ये कितनी कमाल की बात है ना, पर देव को ये सिर्फ बकवास और बेइज्जती ही लग रही थी। फिर मास्टर एक लेडी को आवाज़ देते हैं। फिर हम देखते हैं कि सामने के गेट से लेडी आती है। मास्टर उसे कहते हैं कि चुन हुआ, अब हम फाइनली शादी कर सकते हैं। फिर वो दोनों चले जाते हैं और जाते जाते मास्टर देव से कहते हैं कि सुनो कल हम दोनों शादी करेंगे तो तुम्हें उसके लिए पैसे वही टेबल पर रख देना। और फिर देव उनसे ऊपर की एक खाली बर्तन फेंकता है और कहता है कि ये रहे तुम्हारे पैसे। फिर अगले सीन में हम देव अपना बैग रेडी करके वहां से जा रहा है और कह रहा है कि मेरा भी दिमाग खराब हो गया है, मुझे वो बूढ़े आदमी के बात में आना ही नहीं चाहिए था। फिर देव बाहर निकलता है और वो हैमर बीच में आ जाता है और फिर देव मुंह के बल जमीन पे गिर जाता है और फिर हैमर को उठाता है और उस पर हाथ फेरता है। फिर वो हैमर गर्ल आती है और कहती है कि क्या तुम्हें कुछ खाने को मिला, क्या मुझे बहुत भूख लगी है। फिर देव कहता है कि नहीं, मेरे पास कुछ भी खाने का नहीं है। फिर हैमर गर्ल कहती है कि अगर मैं अच्छी तरह नहीं खाऊंगी तो फिर तुम्हें बेबी कैसे दूंगी। फिर देव उसको धक्का देता है और कहता है कि एक से बढ़कर एक भरे पड़े हैं यहाँ, और जब से मैं इस सॉन्ग स्टेट में आया हूँ तब से मेरे साथ कुछ अच्छा नहीं हुआ है। फिर देव हैमर गर्ल से कहता है कि हमें पहले इस नर्क से निकलना होगा। फिर वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। फिर हम मास्टर को देखते हैं जो कि सोच रहे थे कि मैंने उसे थाम टोकने तो दिया ही नहीं, पर कोई बात नहीं, वैसे मास्टर को ये नहीं पता है कि देव वहाँ से जा चुका है। फिर हम देव और हैमर गर्ल को देखते हैं जिनको एक अच्छी जगह मिल गई थी रुकने के लिए। देव वहीं बैठ जाता है। फिर हैमर गर्ल उसे कहती है कि हमें कुछ तो करना ही होगा। तो फिर देव पूछता है कि किस बारे में तुम, फिर वो कहती है कि सासू माँ के टास्क के बारे में। फिर देव मना करता है और फिर वो कहती है कि पर तुमने सासू माँ को प्रॉमिस किया है। और फिर तो देव ऊपर जंप करती है और कहती है कि तो हमें पहले क्या करना है बताओ।
और हम देखते हैं कि देव हमारे गर्ल से कहता है कि तुम उस हथौड़े में 5000 साल से बंद थी, इसका मतलब तुम बूढ़ी डिमन हो, पूरी 5000 साल बूढ़ी। हैमर गर्ल को गुस्सा आ गया और वो बोली तुम हो गए बूढ़े, देखो वो सब मैंने पहले कहा था, अब उसे भूल जाओ। फिर देव को लगता है कि सब कुछ भूलना है तो खुश होकर कहता है हाँ ठीक है।
हैमर गर्ल कहती है कि तुमने मुझे हैमर से आजाद किया, फिर तुमने मेरा नाम भी रखा, तो अब मैं फिर से तुम्हारी वाइफ हूँ। फिर देव कहता है कि लेकिन मैंने तुम्हें अपनी वाइफ माना ही नहीं। फिर हैमर गर्ल उसका कान खींचने लगती है और कहती है कि अब से तुम मुझे फेरी या फेरी प्रिटी लेडी बोलोगे, समझे? फिर हम देखते हैं कि वो हैमर गर्ल उसका कान छोड़कर भगवान के स्टैचू के पास जाने लगती है और कहती है मुझे पता है कि तुम इधर हो, मुझे एक बेबी चाहिए, इसलिए तुम्हें इधर से जाना होगा। फिर वो स्टैचू के पास पहुंचकर उस स्टैचू को हिलाने लगती है। देव कहता है कि ऐसा मत करो, ये भगवान का अनादर होगा, लेकिन वो हैमर गर्ल उस स्टैचू को खिसका कर ही मानती है। फिर हम देखते हैं कि उस स्टैचू के पीछे टीना बैठी थी और वो बोलती है ये देखो इधर पहले मैं आई थी। फिर देव टीना से कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, क्या उस लड़के ने तुमसे फिर से लड़ाई की? फिर टीना कहती है कि मैं तुम्हारी जितनी ताकतवर नहीं हूँ, और इतना कहकर वो जाने लगती है। फिर हैमर गर्ल उसे रोकती है। देव पूछता है कि ये क्या कर रही हो, तो फिर हैमर गर्ल कहती है तुम्हें ये लड़की पसंद है ना? फिर देव कहता है कि अब ये बात तुम्हारे दिमाग में कहाँ से आ गई। फिर वो हैमर गर्ल देव के पास से वो लॉकेट जैसी चीज निकालती है जो कि देव को टीना से पहली बार मिलने पर मिली थी। और फिर हैमर गर्ल ये भी बताती है कि टीना को अभी बहुत ज्यादा बॉडी में दर्द हो रहा है, इसलिए उसको मदद कर रही हूँ उसे मारकर। फिर टीना कहती है कि कितनी बेवकूफ ये, और हैमर गर्ल के ऊपर अटैक कर देती है, पर हैमर गर्ल उसकी शोट को पकड़ लेती है और उसे खा जाती है। फिर हम देखते हैं कि वो शोट देव के हाथ पर आ जाती है और फिर थोड़ी देर में गायब हो जाती है। फिर हैमर गर्ल कहती है कि मजा आ गया, मैं कब से भूखी थी, अब जाकर सच में कुछ अच्छा खाया है। फिर देव हैमर गर्ल से कहता है कि किसी की हेल्प करना उसे मारना नहीं होता। हैमर गर्ल पूछती है कि अच्छा तो और क्या कर सकते हैं? फिर देव कहता है कि हम उसे हिडल भी कर सकते हैं। फिर हैमर गर्ल कहती है कि अच्छा मैं कोशिश कर सकती हूँ। फिर देव टीना से कहता है कि हम बुरे लोग नहीं हैं। टीना भी मन में सोच रही थी कि ये कितने अमेजिंग लोग हैं। फिर सीन चेंज होता है और हम मैक्स को देखते हैं जो कि अपने डैड मतलब किंग से कह रहा है आप मुझे उससे फाइट नहीं करने दो, वो गोल्ड 3 की थी। फिर किंग कहते हैं कि वो जीतेंगे डायनेस्टी के प्रिंस थी और तुम यहाँ के, इसलिए तुम थोड़ी तमीज में रहना चाहिए। फिर हम देखते हैं कि एक सैनिक वहां आता है और राजा को लेटर देता है जिसमें लिखा है कि मार्शल गॉड हैमर को कुनुलुन टेरिटरी में देखा गया है और अब राजा को उसे लाकर लौटाना होगा। मैक्स सोचता है कि अगर वो गॉड हैमर 8 इमॉर्टल्स ने या फिर 4 संत ने नहीं चुराया है तो कौन हो सकता है। फिर हम एक लड़की को देखते हैं जो कि उस आदमी से कह रही है कि ये सियोवे उस हैमर को ढूंढकर खुद रखना चाहता है, तुम जाके टैंक क्लैन को इस चीज की इन्फॉर्मेशन दो। फिर वो आदमी कहता है कि मुझे आपसे कुछ पूछना है। वो कहती है कि पूछो। फिर वो आदमी कहता है कि टीना बेंगलोई पेवेलियन के हाइट की करीबी है, तो क्या मैं पेट्रेज की पूछूं कि शायद वो कुछ हेल्प कर दे।
फिर वो पूछती है कि क्या टीना भी यही है? फिर वो आदमी कहता है कि अगर हम उससे पूछेंगे तो टीना हमारे लिए कोई प्रॉब्लम खड़ी नहीं कर सकती। फिर वो कहती है कि ठीक है, अभी कुछ मत करो, सिर्फ उस पर नजर रखो। फिर सीन चेंज होकर वापस टेम्पल पर आ जाता है, जहाँ पर टीना हैमर गर्ल से कहती है कि मुझे तुम्हारी एक और हेल्प चाहिए। फिर हैमर गर्ल पूछती है कि क्या? फिर टीना कहती है कि मैं चाहती हूँ कि देव मेरा टीचर बन जाए क्योंकि मेरे बहुत सारे दुश्मन हैं। फिर हैमर गर्ल कहती है कि ठीक है, वैसे भी तुमने देख ही लिया होगा कि देव कितना स्ट्रांग है। फिर हैमर गर्ल देव के पास जाती है और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वो आदमी जिसे टीना पर नजर रखने भेजा था वो टेम्पल के ऊपर से सब कुछ देख रहा होता है। फिर जब हैमर गर्ल देव के पास आ जाती है, देव के पेट में से एक रोशनी निकलती है और फिर हैमर गर्ल टीना को चिल्लाती है कि इधर आओ, देव को खून की उल्टी हो रही है। टीना को देखते हैं जो कि मास्टर जैक के कमरे से आ रही थी। फिर तभी वहाँ मास्टर जैक आ जाते हैं और टीना से कहते हैं कि तुम्हारे अंदर जो कोल्ड पॉइजन है वो कम हो रहा है, इससे अभी तो कोई दिक्कत नहीं है, पर मैं आगे का कुछ नहीं कह सकता। पर टीना कोई जवाब नहीं देती और बस सब्जी की टोकरी लेकर चली जाती है। अगर हम देखते हैं कि मास्टर जैक अंदर कमरे में जाते हैं और हमारे कमरे में देव को देखते हैं जिसको अभी भी होश आया था और वो समझ भी नहीं पा रहा था कि वो कहाँ है। और तभी मास्टर जैक अंदर आ जाते हैं और कहते हैं कि मुझे पता था कि तुम्हें कुछ भी नहीं होगा क्योंकि ये हैमर नदियों और पहाड़ों को हिलाने के लिए बना है, ना कि यूं ही खत्म हो जाने के लिए। फिर मास्टर जैक उस हैमर को उठाते हैं और कहते हैं कि जिसके पास में ये हैमर होगा वो स्पिरिट सेक्ट का हेड माना जाएगा। पर दूसरी तरफ देव को इन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। वो कहता है कि लेकिन मैं यहाँ आया कैसे? पर मास्टर भी अभी बातों में ही बिजी थे और ये कह रहे थे कि हैमर में कुछ कमी लग रही है, हाँ इसका हैंडल तो है ही नहीं। फिर देव उनके हाथों में से हैमर को ले लेता है। फिर मास्टर कहते हैं कि देखो अभी तुम्हारी तबीयत पूरी सही नहीं हुई है, इसलिए तुम थोड़ा आराम करो। लेकिन फिर देव खड़ा हो जाता है और कहता है कि मैंने आपको मेरा टीचर बनने नहीं कहा था, आप मुझे बस इतना बताओ कि मेरे बेहोश होने के बाद क्या क्या हुआ और मुझे खून की उल्टी क्यों हो रही थी। फिर मास्टर उसे बताते हैं कि तुम्हारे अंदर अब मेरी पावर है और यहाँ 3 प्रकार की वर्ल्ड्स है और तुमने अभी तक एक में भी प्रैक्टिस नहीं की है। फिर देव बड़े कॉन्फिडेंस से कहता है कि ठीक है मैं प्रैक्टिस करूंगा, पर मुझे बहुत भूख लगी है। फिर मास्टर जैक उसे चाय देते हैं और बताते हैं कि सीक्रेट बुक और सक्सेस के मुताबिक अगर तुम्हें कम उम्र में ही अच्छा कल्टीवेटर बनना है तो तुम्हें अपनी बॉडी के अंदर प्योर यंग हार्मोन को लाना होगा। ये हार्मोन एक मेल हार्मोन है, ये तुम्हारा मूड या एटीट्यूड को कंट्रोल करता है। फिर देव तुरंत खड़ा होता है और मास्टर जैक से कहता है कि तुम इंसानों की तरह बात नहीं कर सकते क्या? फिर मास्टर जैक कहते हैं कि देखो ये एक्सरसाइज टोटल 9 लेवल की होती है और तुम दूसरे लेवल में तभी पहुंचोगे जब तुम किसी भी लड़की के कांटेक्ट में नहीं जाओगे। फिर देव तुरंत कहता है कि अच्छा तो मतलब आप तो कभी भी दूसरे लेवल तक पहुंचे ही नहीं होंगे। फिर मास्टर जैक कहते हैं कि नहीं, मैं पूरे 40 साल इंतजार किया था। फिर देव कहता है कि अच्छा तो इसलिए जैसे मैं मिला तो आप सबसे पहले शादी करने के लिए भागे।
फिर मास्टर जैक कहते हैं कि देखो मुझे ऐसे शर्मिंदा मत करो। लेकिन फिर देव उनको लात मारता है और कहता है कि तुम मेरे टीचर नहीं हो। और फिर मास्टर गिर पड़ते हैं। फिर मास्टर खड़े होकर कहते हैं कि प्लीज मुझे अपना टीचर बना लो, पर देव उन्हें मना कर देता है और उनको टोकने उसे दिया था वो लौटा देता है और कहता है कि ये टोकन मुझे नहीं चाहिए, ये लीजिए आपका ये डोर जैसे दिखने वाला टोकन। फिर मास्टर जैक कहते हैं कि तुमने बिल्कुल सही पहचाना, ये डोर ही है, ये एक यूनिवर्स डोर है। फिर देव थोड़े इंटरेस्ट के साथ पूछता है कि अच्छा तो इसका आप लोग करते क्या हो। फिर मास्टर जैक उसे वो डोर लेकर दूर से उसकी तरफ फेंकते हैं। फिर देव उस डोर को पकड़ लेता है। अब मास्टर जैक बताते हैं कि देखो इसके लिए कई दिनों की मेहनत लगती है, अगर मैं इसे गलत तरीके से फेंकता हूँ तो तुम अभी जिंदा नहीं बचते और फट पड़ते। ये सुनने के बाद देव से रहा नहीं जाता और वो मास्टर जैक को ऐसे लात मारता है कि मास्टर सीधे आसमानों की ऊंचाइयों में खो जाते हैं। पर जाते जाते वो कहकर जाते हैं कि मैं वापस आऊंगा। फिर हम देखते हैं कि टीना वहाँ आती है और देव से कहती है कि मास्टर खाना खा लो। फिर देव उससे पूछता है कि तुम मुझे मास्टर क्यों कह रही हो। तभी हैमर गर्ल वापस आ जाती है और कहती है कि हाँ अब से तुम इसके मास्टर ही हो। और फिर वो देव को खींचकर खाने के लिए ले जाती है। अब अगले सीन में हम एक राजा को देखते हैं जो कि थोड़ा चिंता में था और फिर वो अपने एक आदमी को बताता है कि जीपैन में हमें ऑर्डर दिया है कि हमें अपनी पूरी पावर उस हैमर को ढूंढने के लिए लगानी होगी। फिर वो आदमी कहता है कि हम कब तक ऐसे ही हुक्म मानते रहेंगे। फिर राजा कहता है कि तुम अपना मिशन मत भूलो, उस हैमर को ढूंढकर पेंगाई तक पहुंचा दो। अब वो सोल्जर वहां से गायब हो जाता है। फिर वो राजा सोचता है कि हम हमेशा तो ऐसे कठपुतली बनकर नहीं रह सकते। फिर वो किसी एक को लेटर लिखता है और उस लेटर में वो लिखता है कि तुम्हें वो हैमर 10 दिन के अंदर ढूंढना है।
टीना देव और हैमर गर्ल को खाने के लिए लेके आती है और अब तो टेबल पर खाना खा रहे हैं। हैमर गर्ल टीना की बहुत तारीफ कर रही थी कि मैंने तो अभी तक इतना अच्छा खाना कभी नहीं खाया है। फिर टीना देव से कहती है कि मुझे तुम्हारी वो स्पेशल फाइटिंग टेक्निक सीखनी है, पर देव उसे रोकता है और अपने पॉकेट से एक बैच निकालकर उसे बताता है कि देखो मैं एक फार्ट इमॉर्टल हूँ। फिर टीना कहती है कि क्या तुम मुझसे मजाक कर रहे हो, तुम एक सच में एक जूनियर इमॉर्टल हो। फिर देव कहता है कि हाँ, और ये तो सबसे वीक ही होते हैं, इसलिए मैं अभी तुम्हारा मास्टर बनने के लिए क्वालिफाइड नहीं हूँ। पर टीना नहीं मानती, वो देव से रिक्वेस्ट करती है कि मुझे अपना स्टूडेंट बना लो। फिर देव कहता है कि इसका क्या मतलब है, मैं तो अभी इतने कम लेवल पर हूँ, तुमको मुझसे क्या सीखने मिलेगा। फिर टीना कहती है कि चारों स्टेट्स में कई कल्टीवेटर हैं, पर ज्यादातर तुम खुद को फोर्स करते हो, कोई दिल से कल्टीवेशन नहीं करता, इसलिए उनसे मुझे कुछ सीखने नहीं मिलेगा। फिर वो देव को बताती है कि जब वो छोटी थी तब उसने हजारों साल पुराना एक आइस वॉर्म खा लिया था, तो अब उसमें ये आइस पावर आ गई है। टीना बताती है कि मैं पोंगलाई के एक मास्टर की स्टूडेंट थी, पर मैं नहीं चाहती कि मेरी पावर किसी के कंट्रोल में हो, मैं खुद को सबसे आगे जाना चाहती हूँ। अब देव ये सुनकर कहता है कि बहुत अच्छा ड्रीम है और ड्रीम तो देखना ही चाहिए, मैं भी देखता हूँ। मेरे तो दो ड्रीम है, पहला कि मैं मेरी माँ का ख्याल रखूँ और दूसरा कि मैं चारों स्टेट में घूमना चाहता हूँ। अब हैमर गर्ल कहती है कि मेरे को तो बस मेरी सासू माँ को एक बेबी देना है। अब देव की नजर टेबल पर पड़ती है, पर वो देखता है कि सब खाना खत्म हो चुका है और अब हैमर गर्ल कहती है कि क्या मुझे और खाना मिलेगा।
और देव टीना से पूछता है कि क्या ये पूरा खाना तुमने बनाया था? टीना कहती है कि हाँ, पर ये फ्री नहीं था, इसके बदले तुम्हें मेरा टीचर बनना होगा। अब कुछ देर बाद हम देखते हैं कि देव बैठकर ट्रेनिंग करने की बुक को देख रहा है, क्योंकि मास्टर ने कहा था कि अगर देव कुछ दिन तक ट्रेनिंग नहीं करेगा तो उसकी बॉडी ब्लास्ट हो जाएगी। अब देव को उस बुक में एक ऐसी चीज मिल जाती है जिसको वो इंजिल कर सके। अब वो उस पेज को फाड़ कर रख लेता है और बुक को फेंक देता है, पर वो बुक एक पेपर शीट बनकर वापस देव के पास आ जाती है। अब देव उस शीट को भी रोल करके फेंक देता है और गुस्से में मास्टर को चिल्लाता है, क्योंकि ये सब टाइम पास उसे उन्हीं की वजह से करना पड़ रहा था। पर तभी वहाँ मास्टर प्रकट हो जाते हैं। देव पूछता है कि क्या तुम भूल हो, तो चिल्लाते हैं आ गए। मास्टर कहते हैं कि नहीं, मैं भूत नहीं हूँ, जब तुम्हें मेरी सबसे ज्यादा जरूरत होगी या फिर जब तुम चिल्लाओगे तो मैं आ जाऊंगा। अब देव उनसे पूछता है कि आपने मुझे ट्रेनिंग को तो कह दिया, पर आपने मुझे ये तो बताया ही नहीं करना क्या है। अब मास्टर कहते हैं कि वैसे तुम तो जो पढ़ रहे थे वो कोई ट्रेनिंग की बुक नहीं थी, बस आसानी से मरने के तरीके थे और तुमने मेरे कहने पर वो ट्राई करने का सोचा, इसलिए तुम मेरे पहले टेस्ट में पास हुए। अब देव को ये सुनकर गुस्सा आ जाता है और फिर वो मास्टर को लात मारता है। अब मास्टर उसे कहते हैं कि देखो, अब तुमने पहला टेस्ट तो पास कर लिया है, अब मैं तुम्हें जो बात बोलने वाला हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए थोड़े ध्यान से सुनना। फिर मास्टर उसे कहते हैं कि मैं रेन जियाओ स्पिरिट सेक्ट का 338वां हेड हूँ, अब तुम्हें 349वां हेड बनना है। ये सुनकर देव बहुत खुश हो जाता है, पर वो अपने एक्सप्रेशन की कंट्रोल करता है और कहता है कि वो सब छोड़ो, मेरे को तो आप बस ये बुक का पता बता दो जिससे मैं अपनी ट्रेनिंग स्टार्ट कर सकूं। अब मास्टर देव से कहते हैं कि तुम चिंता मत करो, तुम बस स्पिरिट स्वॉर्ड माउंटेन पर जाओ और वहां जाके तुम 9 सन्स स्पिरिचुअल स्किल को सीख लो। फिर देव कहता है कि पर मुझे तो उस माउंटेन का रास्ता पता ही नहीं है। अब इतना कहते ही मास्टर उसे उस माउंटेन का मैप दे देते हैं और कहते हैं कि देखो, तुमको वहां 10 दिन के अंदर अंदर जाना होगा, वरना तुम्हारी बॉडी एक्सप्लोड हो जाएगी, तुम्हें बिल्कुल देर नहीं करनी चाहिए। और फिर मास्टर देव को वो मैप देखकर अपनी वाइफ के साथ चले जाते हैं 4 स्टेट्स की सैर करने। और फिर सीन चेंज होता है और हम उस लड़की को देखते हैं जिसे टीना के पीछे अपने आदमी को लगाया था। अब उसका आदमी वापस आ गया था और अब वो लड़की कहती है कि तुम्हें अभी भी उस पर नजर रखनी है और अभी भी हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है।
देव अपने हैमर को कंधे पर रखकर टीना के साथ उसी माउंटेन की तरफ जा रहा है जहां का मैप उसे मास्टर जैक ने दिया था, और टीना उसे रास्ता गाइड कर रही है क्योंकि उसे उस जगह की अच्छी खासी नॉलेज है। अब आगे बढ़ते बढ़ते देव पूछता है कि हमें और कितना दूर जाना होगा, तो टीना कहती है कि अभी तो बहुत ज्यादा दूर जाना है। और तभी मैक्स अपने घोड़े पर बैठकर उनके सामने आ जाता है। उसके साथ कुछ इमॉर्टल्स के गार्ड्स भी होते हैं और फिर मैक्स उन्हें वहीं रुकने को कहता है। पर टीना देव से कहती है कि इस पर ध्यान मत दो, हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए, ये सिर्फ हमारा टाइम वेस्ट करेगा और कुछ नहीं। और बस फिर टीना और देव से कहती है कि इस पर ध्यान मत दो।
और बस फिर देव शांति से आगे बढ़ने लगता है। पर मैक्स अपने इमॉर्टल गार्ड्स को देव और टीना को रोकने का हुक्म देता है और गार्ड्स तुरंत टीना के देव के सामने आ जाते हैं और देव मैक्स से कहता है कि शायद तुम ऐसे नहीं मानोगे, पर देव कुछ करे इसके पहले ही टीना मैक्स पर अटैक कर देती है, लेकिन वो मैक्स के पास पहुंच ही नहीं पाती क्योंकि बीच में दो गार्ड्स अपनी पावर से एक शील्ड बना देते हैं और टीना उस शील्ड से टकराकर पीछे हो जाती है। अब तुरंत ही वो गार्ड्स टीना पर अटैक कर देते हैं, पर टीना उनसे बचते जाती है। पर अब वो दो लोग थे इसलिए उसे थोड़ी प्रॉब्लम हो रही थी। अब मैक्स उससे कहता है कि तुम फालतू में मेहनत कर रही हो, तुम कभी मेरे इमॉर्टल्स गार्ड्स को हरा नहीं सकती। अब देव टीना के पास आकर कहता है कि मेरी वजह से तुम्हारी आई स्वॉर्ड चली गई और अब मैं ये नहीं कह सकता कि कभी वो स्वॉर्ड वापस मिलेगी कि नहीं, इसलिए तुम मेरा हैमर यूज कर सकती हो। पर टीना मना कर देती है और अब मैक्स अपने सभी गार्ड्स को टीना को पकड़ने का ऑर्डर देता है और सभी गार्ड्स मिलकर एक फॉर्मेशन बनाने लगते हैं। पर देव को कुछ समझ नहीं आ रहा था, इसलिए वो टीना से पूछता है कि, तो टीना उसे बताती है कि ये लोग इमॉर्टल्स एग्जीक्यूशन फॉर्मेशन बना रहे हैं और ये अटैक बहुत ही ज्यादा खतरनाक होता है। और इतना बताते ही तुरंत टीना अभी अपने आइस पावर से एक फॉर्मेशन बना के आसमान में जंप करती है और हम देखते हैं कि जमीन पर पूरे में बर्फ जमने लगती है। और फिर टीना आसमान से फ्लाइंग स्नो अटैक करती है और इस अटैक से सारे गार्ड्स के पैर फ्रीज हो जाते हैं और वो हिल भी नहीं पाते। देव तो ये सब देखकर शौक था ही, पर मैक्स भी सोच में पड़ गया था कि क्योंकि उन 6 इमॉर्टल्स को रोक पाना इतना आसान नहीं था। अब हम देखते हैं कि उन इमॉर्टल्स की स्वॉर्ड भी फ्रीज होने लगती है और टीना अपनी पावर का यूज करके उन सभी के स्वॉर्ड ब्रेक कर देती है। और फिर टीना एक और अटैक करती है जिससे उन सभी गार्ड्स की बॉडी भी फ्रीज हो जाती है और अब वो सिर्फ अपना हाथ और गर्दन ही हिला पा रहे थे। अब देव कहता है कि तुम तो कमाल ही हो, पर अब इतनी पावर यूज करने के कारण टीना की बॉडी बहुत वीक होने लगती है। वो वापस जमीन पर आ जाती है और देव उसके पास आकर कहता है कि तुम ठीक तो हो, पर तभी देव की बॉडी में भी पहले की तरह पेन होने लगता है, पर वो पेन कुछ देर में रुक जाता है। फिर मैक्स टीना से कहता है कि तुम सच में गोल्डन इमॉर्टल लेवल के लायक हो और फिर मैक्स वहाँ से चला जाता है। अब देव उसके पीछे जाने के लिए आगे बढ़ता है, पर टीना उसे रोक लेती है और कहती है कि हमें फालतू टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। अब देव भी उसकी बात मान लेता है और आगे बढ़ने लगता है। अब कुछ दूर आगे बढ़ते ही मौसम खराब होने लगता है। देव टीना से पूछता है कि ये मौसम खराब क्यों होने लगा, तो टीना कहती है कि ये किसी मुसीबत की निशानी है, अभी हम सॉन्ग राज्य के बाहर है और आगे से उनका राज्य चालू होने वाला है, इसका मतलब ये शायद कैन होगा, वो पेंगलोई इमॉर्टल लिस्ट में टॉप पर है। ये सुनकर देव कहता है कि तुम उस लिस्ट में टॉप 10 पर हो और तुमने अभी 6 इमॉर्टल्स गार्ड्स को कुछ सेकंड में ही हरा दिया है, तो क्या हमें अभी भागना नहीं चाहिए? पर तभी रेत का तूफान आने लगता है और टीना कहती है कि अब भागने के लिए हमें बहुत देर हो चुकी है, अब तूफान की वजह से सामने का कुछ भी नहीं दिख रहा था। पर टीना फिर भी सामने की ओर आइस नीडल से अटैक करती है। फिर हम सामने एक घोड़े पर बैठे एक आदमी को देखते हैं जो कि 3 गार्ड्स के साथ आ रहा था। अब वो टीना और देव के पास आ गए थे और फिर उन तीन में से एक गार्ड टीना और देव से कहता है कि तुम्हें इतना भी नहीं पता कि तुम्हारे मास्टर can के सामने झुकना चाहिए। पर देव उसकी कुछ नहीं सुनता और कैन की बेइज्जती करने लगता है।
अब उस गार्ड को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो देव के गर्दन पर अपना भाला रख देता है, पर टीना उसकी भाले को टच करती है और उस भाले को फ्रिज करके तोड़ देती है। फिर कैन टीना से कहता है कि तुम कैसी बहन हो। ये सुनकर देव टीना से पूछता है कि क्या ये तुम्हारे भाई हैं? फिर कैन कहता है कि जैसा कि मैंने सोचा था तुम वैसे ही हो, और वैसे भी तुम लीजेंडरी एजेंट इमॉर्टल में से एक के स्टूडेंट जो थी और वो तुम्हें अपना स्पेशल स्टूडेंट भी मानते थे, तो क्या मैं तुम्हें जूनियर कहकर बुला सकता हूँ? फिर देव केन से कहता है कि तुम क्या यहाँ हमें घोड़ा देने आए हो? अब कैन देव से कहता है कि तुम मुझसे बोल रहे हो क्या, पर हम हो कौन? तो देव जवाब देता है कि तुम्हारी बहन का मास्टर हूँ। और फिर देव के इतने एटीट्यूड में बात करने के कारण केन को गुस्सा आने लगता है और फिर वो अपनी फायर स्वॉर्ड को समन कर लेता है और ड्रैगन डांस अटैक के लिए रेडी हो जाता है। दूसरी तरफ टीना भी अपनी आइस पावर के साथ रेडी थी। अब केन अपनी स्वॉर्ड के से ड्रैगन डांस अटैक करता है। इसमें उसकी पूरी बॉडी में से एक ऑरा निकलने लगता है और उस ऑरा में से दो ड्रैगन स्पिरिट निकलती है और वो स्पिरिट सीधा टीने के ऊपर अटैक कर देती है। पर टीना भी अपनी आइस शील्ड की मदद से बच जाती है और उसके अटैक को अपनी स्वॉर्ड से रोक लेती है। पर वो अब समझ चुकी थी कि ये लड़ाई इतनी आसान नहीं होगी। अब हम देखते हैं कि टीना और केन दोनों में स्वॉर्ड फाइट हो रही है और दूसरी तरफ देव उन्हें देखकर वहीं बैठ जाता है और सोचता है कि अब बचा हुआ दिन भी ऐसे ही वेस्ट हो जाएगा। अब हम देखते हैं कि पीछे से देव को वही लड़की देख रही थी जिसने कि टीना के ऊपर नजर रखने के लिए अपना एक सोल्जर लगाया था। उस लड़की का नाम रूबी है। अब रूबी अपने सोल्जर को इशारा करती है कि जाके वो हैमर लेकर आओ। अब वो सोल्जर फुल स्पीड में देव के पास जाता है और अपनी स्वॉर्ड से देव पर पीछे से वार करता है। पर देव भी इतना कच्चा खिलाड़ी नहीं था, वो तुरंत ही उस सोल्जर की प्रेजेंस महसूस कर लेता है और तुरंत ही हट जाता है। इसी कारण सोल्जर नीचे गिर जाता है और देव उस पर पैर रख देता है। लेकिन अब सोल्जर खड़ा होकर फिर से देव पर अटैक करने लगता है। अब देव उसके अटैक से बचते हुए उस सोल्जर को एक लात मार देता है और वो सोल्जर सीधा उसी घर में जाकर गिर जाता है। अब देव अपने हैमर को खोलकर फिर से आराम से बैठ जाता है और शो एंजॉय करने लगता है। अब हम देखते हैं कि टीना में और कैन में मस्त फाइट चल रही थी। अब टीना कैन पर आइस पावर से अटैक करती है और इससे कैन को भी थोड़ी बहुत चोट लग जाती है। और दूसरी ही तरफ देव दूर से टीना को चीयर्स कर रहा था। फिर हम देखते हैं कि रूबी देव के पास आती है और उससे कहती है कि शायद टीना को थोड़ी हेल्प की जरूरत है। वैसे केन पिछले 10 साल से क्वीनलैंड को प्रोटेक्ट कर रहा था। अब देव रूबी से पूछता है कि तुम हो कौन? अब रूबी उस चीज का जवाब ना देकर उससे ही उल्टा सवाल करती है, क्या तुम ही वो आदमी हो जिसने वो चिन्यून माउंटेन से हैमर चुराया था? अब देव उससे कहता है कि तुम्हें मुझसे क्या चाहिए? तो रूबी कहती है कि मुझे ये हैमर वापस चाहिए। तो अब देव उससे कहता है कि ठीक है, ये रहा हैमर, ये टूट गया है और अगर तुम्हें इसे लेना है तो ले लो। अब रूबी शॉक होकर देव से पूछती है कि क्या ये वही हैमर है जिसका नाम ऑफ गॉड है, पर ये टूटा कैसे? अब देव सिर हिलाकर कहता है और दे देता है और कहता है कि अब जो वो है सो है। फिर उनकी नजर फाइट पर जाती जहां टीना बहुत अच्छे से फाइट कर रही थी, पर कैन उससे ज्यादा ताकतवर था, इसलिए अब टीना कैन पर स्वॉर्ड से डायरेक्ट अटैक करने जाती है।
पर कैन भी उस पर अपनी स्वॉर्ड से अटैक करता है तो वहाँ एक बहुत तेज ब्लास्ट होता है और टीना की आइस स्वॉर्ड पूरी तरह से टूट जाती है। पर कैन की स्वॉर्ड को कुछ भी नहीं हुआ था, इसीलिए कैन फिर से टीना पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है। पर तभी देव आकर कैन का हाथ पकड़ लेता है और फिर उसे घुमाकर दूर फेंक देता है। अब ये देखकर वहाँ के सोल्जर और टीना सब शॉक्ड हो जाते हैं और रूबी ये देखकर सोच रही थी कि ये तो होना ही था, क्योंकि जिस लड़के को हैमर खुद चुनेगा वो किसी गॉड से कम नहीं हो सकता। फिर रूबी की नजर उस हैमर पर पड़ती है और वो सोचती है कि क्यों ना मैं इसे चुरा लूं। पर फिर उसके दिमाग में आता है कि मैं तो जितेंग राज की प्रिंसेस हूँ, तो क्या ये चोरी करना सही रहेगा? पर वो सोचती है कि भले ही ये बिल्कुल गलत आइडिया हो, पर ये गॉड हैमर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए वो उस हैमर को लेकर चली जाती है। अब कैन को फेंकने के बाद देव टीना से कहता है कि चलो अब यहाँ तो सब कचरा साफ हो गया है। पर टीना अभी भी उसकी पावर देखकर शॉक थी। वो देव से पूछती है कि तुमने कौन से मूव का यूज किया था, क्या तुम वो मुझे मूव सिखाओगे? तो देव उससे कहता है कि ये कोई सा मूव नहीं था, मैंने बस उसका हाथ पकड़ा और उसे फेंक दिया, सिंपल है, तुम भी कर सकती हो। पर टीना फिर भी शॉक थी क्योंकि can top number पर था पेंगलाई लिस्ट में और उसे हराना बहुत ही ज्यादा मुश्किल था। अब देव टीना से पूछता है कि वहाँ मेरे साथ खड़ी थी वो कौन थी? तो टीना उसे बताती है कि वो रूबी थी, जितेंग राज्य की प्रिंस। फिर देव उससे कहता है कि प्रिंस, पर मुझे तो वो लड़की लग रही थी। अब टीना उसे बताती है कि हाँ वो लड़की ही है। फिर देव उससे पूछता है कि क्या तुम एक दूसरे को जानते हो? तो टीना कहती है कि हाँ, मेरी उसके साथ बहुत पहले एक हिस्ट्री रह चुकी है। अब टीना देव को कहती है कि तुमने पेंगलाई लिस्ट के टॉप मेंबर को कुछ सेकंड में ही हरा दिया, शायद वो स्टोन खराब हो गया होगा, इसलिए वो ये नहीं बता पाया कि तुम कितने स्ट्रांग हो। फिर देव उससे कहता है कि मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो वैसे भी एक नॉर्मल सर्टिफिकेट ही है। अब देव और टीना उस माउंटेन की ओर आगे बढ़ने लगते हैं। अब पीछे से रूबी उन्हें देख रही थी और देव के बारे में सोच रही थी कि तुमने इतनी मुश्किल से वो हैमर को वहां से निकाला होगा और इतनी आसानी से मुझे दे दिया। अभी तो ये हैमर राज्य में वापस के जाना जरूरी है, पर मैं एक दिन तुम्हें भी अपने साथ ले जाऊंगी। अब टीना और देव कुछ दूर चलते हैं कि देव को हैमर के बारे में याद आता है। अब देव के पास हैमर का आधा हिस्सा तो था ही, तो वो सोचता है कि इसका बाकी हिस्सा कहाँ गया। अब उसको रूबी के बारे में याद आता है और वो पीछे मुड़कर देखता है और उसे रूबी उस घर के छत पर दिखती है। फिर देव रूबी से पूछता है कि क्या तुम सच में वो हैमर चुराने के लिए आई थी? पर रूबी कुछ जवाब नहीं देती और वहाँ से गायब हो जाती है। अब देव टीना से पूछता है कि तुम्हें क्या लगता है कि रूबी हैमर चोरी करके कहाँ जा सकती है? फिर टीना उसे बताती है कि जरूर वो अपने घर गई होगी। अब देव उससे कहता है कि तो मतलब हैमर के लिए हमें फिर से पीछे जाना होगा, पर क्या उस जगह कोई कोर्ट होगा जिससे हम उससे लड़की की कंप्लेंट कर सके? लेकिन टीना उसकी बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देती क्योंकि पहली बात रूबी उस राज्य की प्रिंस है और दूसरी ओर मैंने बात ये हैमर तो देव नहीं चुराया था। फिर टीना देव से कहती है कि वहाँ एक स्टोन है जिससे तुम हाई लेवल इमोर्टल्स में आ जाओगे। अब देव उससे कहता है कि तुम्हें मेरे इमोर्टल बनने की इतनी पड़ी है, तो टीना कहती है कि नहीं, मुझे क्या, जैसे तुम चाहो। अब सीन चेंज हो जाता है और हम कैन को देखते हैं जो कि पहाड़ के ऊपर एक डाली के सहारे लटका हुआ है, क्योंकि जब देव ने उसे फेंका था तब वो सीधा वहीं आकर गिरा था।
अब हम देखते हैं कि वो डाली वजन के कारण टूट जाती है और कैन सीधे सीधे नीचे गिरने लगता है। पर कैन की किस्मत अच्छी थी, इसलिए वो सीधे एक बर्ड के बड़े से घोंसले में गिर जाता है। फिर उसकी नजर वहाँ एक चीज पर पड़ती है जो कि बहुत चमक रही थी। वो उसे जैसे ही देखता है वो चौंक जाता है, क्योंकि वो कोई मामूली चीज नहीं थी। वो डिवाइन वेपन लिस्ट का नंबर 4 का वेपन है और ये उसके बंगाऊ ब्लेड से कई गुना ज्यादा ताकतवर है। अब कैन उस वेपन को हवा में फेंकता है और वो वेपन हवा में उड़ने लगता है। फिर कैन उस वेपन पर चढ़ जाता है और उड़ाने लगता है और फिर वो खुद से बातें करता है कि ये डिवाइन वेपन से मैं कहीं भी उड़ सकता हूँ। वो लड़का मेरे लिए बहुत लकी था, अब मैं उसे अपने साथ ला कर ही रहूंगा। कि देव और टीना दोनों हैमर लेने के लिए कुनलुन स्टेट में आ पहुंचे थे। अब उस जगह को देखकर देव कहता है कि ये जगह तो बहुत ज्यादा ही अच्छी है। फिर टीना उसे बताती है कि होगी भी क्यों नहीं, यहाँ की जनरल कमांड बेस चारों स्टेट्स में सबसे बड़ा है और इस स्टेट में ही अभी तक का सबसे बड़ा स्पिरिट स्टोन मिला है। अब देव टीना से कहता है कि ठीक है, तो हम पहले उसे देखेंगे फिर हैमर के लिए निकलेंगे। फिर वो आजू बाजू देखता है और कहता है कि सच में ये जगह कितने अच्छे तरीके से बनाई गई है। अब दोनों उस जगह पहुंच चुके थे जहां पर वो स्पिरिट स्टोन रखा हुआ है, लेकिन उनके सामने एक बहुत बड़ा गेट था और उन्हें उस गेट के अंदर जाना था। तभी वो वहां पर कैन आ जाता है और वो आकर देव से कहता है कि अरे तुम तो मेरे संग काम करने के लिए खुद ही यहाँ पर आ गए। अब देव सोच रहा था कि ये कैसा पागल है जो कि खुद को पीटने पर इतना खुश हो रहा है। पर तभी कैन अपने मैजिक से फोर्थ डिवाइन वेपन को समन कर लेता है और उन्हें बताता है कि वेपन को ये देखो, जब मैं फाइट के दौरान खुद उठकर गया था तो मुझे एक जगह पर ये वेपन मिला। अब देव उससे कहता है कि अच्छा तो तुम अब खुद उड़कर गए थे। फिर कैन उससे कहता है कि ये बात इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है, मेन बात ये है कि मुझे ये डिवाइन वेपन मिला। अब देव उससे कहता है कि ठीक है तो कॉन्ग्रेचुलेशंस। अब कैन जोर से आवाज लगाता है कि गेट को खोलो और तभी एक सिपाही गेट खोलता है और कैन उसे बताता है कि ये देव और टीना हमारे मेहमान हैं। और फिर केन देव और टीना को लेकर अंदर चला जाता है और अंदर जाने के बाद वो देव से पूछता है कि क्या तुम्हें अभी तक तुम्हारा मोटर लेवल नहीं पता? तो देव उससे कहता है हाँ मुझे पता है, मैं एक फाट लेवल का इमोर्टल हूँ। तो ये सब सुनकर थोड़ा शॉक हो जाता है केन और कहता है कि क्या सच में तुम ऑर्डिनरी इमोर्टल हो? फिर देव उसे बताता है कि हाँ मैंने पहले भी स्पिरिट स्टोन पर चेक कराया था, उसमें मुझे यही आया था कि मैं एक फाट इमोर्टल हूँ। तो ये सुनकर केन उसे कहता है कि शायद वो चेकिंग स्टोन खराब हो गया होगा, मैं तो यही बोलता हूँ कि तुम्हें फिर से तुम्हारा इमोर्टल टेस्ट करके देखना चाहिए। देव उसे कहता है कि ये इतना जरूरी नहीं है। अब हम देखते हैं कि केन उन दोनों को उस स्टोन के पास ले आया था। अब हम देखते हैं कि वो स्टोन बहुत ज्यादा ही बड़ा है और उसमें कुछ नाम भी लिखे हैं जो कि 8 इमोर्टल्स के नाम हैं।
अब कैन बताता है कि ये देखो, ये स्पिरिट स्टोन अभी तक का सबसे बड़ा और बहुत पावरफुल स्पिरिट स्टोन है। फिर कैन उन्हें कहता है कि ये देखो, इस पर नाम भी लिखे हुए हैं, ये नाम खुद 8 इमोर्टल से लिखे हैं अपनी पहचान के लिए, क्योंकि इस स्टोन पर अपनी पहचान छोड़ना कोई मामूली बात नहीं है। अब कैन कहता है कि यहाँ पर देखो, ये नाम टीना के मास्टर का है, ये उन्होंने ही लिखा था। अब केन देव से कहता है कि तुम यहाँ पर अपना इमोर्टल टेस्ट करके देख सकते हो। फिर देव भी बोलता है ठीक है, तो मैं भी टेस्ट करके देख लेता हूँ, कहीं कुछ अलग आ जाए। तो फिर केन उस स्टोन को एक्टिवेट कर देता है और देव को अपना हाथ रखने को कहता है। अब देव उस पर हाथ रख देता है तो एक बार फिर उसमें से एक कार्ड निकल कर आता है। उस कार्ड को देखकर कैन बताता है कि अभी भी इसमें तो यही आ रहा है कि तुम ऑर्डिनरी इमोर्टल हो। अब देव उससे कहता है कि मैं तो पहले ही बोल रहा था, तुम ही नहीं मान रहे थे। फिर देव टीना से एक बार ट्राई करने को कहता है। फिर टीना कहती है कि क्या मैं? तो देव उसको बोलता है कि हाँ, तुम चेकिंग रहने दो, तुम सिर्फ उस स्टोन को स्पिरिट स्टोन पर निशानी छोड़ने का ट्रेन करना। और फिर टीना स्टोन के पास जाती है और अपनी पूरी पावर का यूज करती है। अब हम देखते हैं कि कुछ देर बाद स्टोन पर निशान आने लगे थे। अब देव भी ट्राई करने के लिए जाता है और बहुत कोशिश करता है, पर उस स्टोन पर एक लाइन भी नहीं पड़ रही थी। अब देव रुक जाता है, पर उनका उस स्टोन पर ध्यान जाता है और वो देखते हैं कि उस स्टोन पर खून लग गया है। फिर कैन देव से कहता है कि तुम सच में हमसे कुछ छुपा तो नहीं रहे हो ना? अब देव उससे कहता है कि नहीं नहीं, मैं कुछ भी नहीं छुपा रहा हूँ, और अगर तुम्हें यकीन ना हो तो मैं इस स्टोन पर पंच मार के दिखाता हूँ। और फिर देव उस स्टोन पर अपनी पूरी ताकत के साथ पंच मारता है, लेकिन उस पर कुछ भी नहीं होता। तो अब देव कहता है कि देखा, मैंने तो पहले ही बोला था ना कि उसको कुछ नहीं होगा। लेकिन तभी हम देखते हैं कि अचानक से वो स्टोन टूटने लगता है। अब देव हमारी तरफ देखकर कहता है कि मुझे लग रहा है कि हम बहुत ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम में फंसने वाले हैं।
हम कुछ सोल्जर्स को देखते हैं जिनके चेहरे पर मास्क लगा हुआ है और वो पूरी तरीके से आइज में जमे हुए हैं। और हमें दूसरी तरफ कुछ लोग दिखाए जाते हैं जो पूरी तरीके से ब्लैक कपड़े में थे और फिर वो लोग इन सोल्जर्स पर अटैक कर देते हैं और ये सीन वहीं खत्म हो जाता है। अगले सीन में हम एक ओल्ड मैन को देखते हैं। ओल्ड मैन के बारे में हम आपको बता दें कि वो ओल्ड मैन एक केयर टेकर था और वो केयर टेकर देव और टीना के लिए कैन ने रखा था। जब वो स्पिरिट स्टोन टूट गया था उसके बाद कैन ने देव और टीना को वहां पर रहने के लिए जगह दी थी। और आगे हम देखते हैं कि ओल्ड मैन घर के अंदर जाते हैं और देखते हैं वहाँ कोई भी नहीं है। अब वही सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि देव और टीना घोड़े पर जल्दी जल्दी उस सिटी में भाग रहे हैं। फिर हमें पता चलता है कि देव और टीना ने रात भर उस हैमर को पूरी सिटी में हर जगह ढूंढा था, पर वहाँ हैमर कहीं पर भी नहीं मिला। अब उन्हें लगता है कि वो हैमर उस सिटी में नहीं है, इसलिए अब वहाँ से निकल जाते हैं। अब रास्ते में हम देखते हैं कि देव टीना से कहता है, मुझे तो लगता है कि रूबी उस हैमर को लेकर कहीं और ही चली गई होगी, क्योंकि वो उनका नेशनल ट्रेजर है, इसलिए वो इतने आसानी से हमें उसे नहीं ढूंढने देंगे। अब टीना देव से कहती है कि तुमने कभी सोचा है कि तुमने कितने पावरफुल हो, क्योंकि पहले तुमने हैमर को पहाड़ से निकाला और अब उस स्पिरिट स्टोन को तोड़ा। वो देव उससे कहता है कि नहीं, मैं कुछ नहीं सोचता, मुझे तो जल्दी उस माउंटेन पर पहुंचना है और फिर बाद में मेरा हैमर लेकर आना है।
अब देव टीना से पूछता है कि तुम्हें क्या लगता है वो माउंटेन अभी कितने दूर होगा? तो टीना उसे कहती है कि अभी है, बहुत टाइम लगेगा क्योंकि हम घोड़े पर हैं, हमें अपनी स्पीड बढ़ानी होगी। फिर हम कुछ देर बाद देखते हैं कि वो लोग एक रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए रुकते हैं। अब देव उसी रेस्टोरेंट में सामने देखता है कि दो आदमी आपस में बात कर रहे हैं। एक आदमी तो दूसरे आदमी से कहता है कि तुम्हें पता है साउथ कुनलुन सिटी का वो ग्रेट स्पिरिट स्टोन टूट गया है और मैंने सुना है कि वो किसी ने उसे एक पंच में ही तोड़ दिया। और ये बात यहीं तक खत्म नहीं होती, मैंने सुना है कि इमॉर्टल्स लॉर्ड ने तो ये तक घोषित कर दिया है कि जिसने भी उस स्पिरिट स्टोन को तोड़ा होगा उसको वो गोद लेकर अपना बेटा बना लेंगे। अब ये सुनकर देव चौंक जाता है और उसके मुंह से सारा पानी उस आदमी के ऊपर गिर जाता है। अब वो आदमी गुस्से में अपनी तलवार निकाल लेता है और देव की तरफ मारता है और कहता है तुम्हें पता नहीं कि मैं कौन हूँ? तो देव कहता है कि मुझे नहीं पता। फिर ये सब सुनकर वो आदमी देव से कहता है कि तुमने कैनलिन अकेडमी के बारे में तो सुना ही होगा, वहाँ मेरा जीजा डायरेक्टर है। पर तभी हम देखते हैं कि वो उस आदमी का दोस्त टीना से थोड़ी बदतमीजी से बात करने लगता है और फिर टीना कुछ भी नहीं करती। इसके पहले देव उस आदमी को दूर फेंक देता है और उसके पास जाकर देव उससे कहता है कि मुझे नहीं पता कि तुम लोगों का जीजा कौन है, पर अगर तुमने मुझे या फिर मेरे डिसिपल्स को परेशान किया तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। फिर हम देखते हैं कि वो पहले वाला आदमी देव पर तलवार लेकर अटैक करने आता है, पर तभी वहाँ पर डेंजी आ जाता है और उस आदमी की तलवार को रोक देता है और फिर अपनी एक टेक्निक की मदद से उस आदमी के एक पैर को एक दिन के लिए फ्रीज कर देता है। अब हम आपको बता दें कि डेंजी वही है जिसे वो आदमी अपना जीजा कह रहा था। अब हम देखते हैं कि उस आदमी को सबक सिखाकर डेंजी टीना के पास आकर बैठ जाता है और कहता है कि मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है कि तुम मुझे यहाँ मिलोगी। अब वो इतना कहा ही था कि देव उसके पास आ जाता है और कहता है कि मैं मेन कैरेक्टर हूँ, इसीलिए ये मेरी जगह है। अब डेंजी ये सुनकर वहाँ से उठकर टीना के सामने जाकर बैठ जाता है। अब वो टीना से कहता है कि हम पूरे 2 साल बाद मिल रहे हैं, तुम मुझे गलत मत समझना। वो आदमी मुझे जीजा जी इसलिए बुला रहा था क्योंकि मैंने कुछ टाइम पहले एक औरत का इलाज किया था और फिर वो औरत कुछ टाइम बाद मर गई थी और तब तो उसका कोई रिलेटिव नहीं आया, पर पता नहीं अब इसने कहाँ से जन्म ले लिया। मैंने तो सिर्फ भला करने की सोची थी, मुझे क्या पता कि ऐसा हो जाएगा। अब मुझे जैसे ही पता चला कि कोई मुझे जीजा बनाकर लोगों को बेवकूफ बना रहा है तो मैं तुरंत ही इन लोगों को सबक सिखाने के लिए निकल पड़ा हूँ। वैसे देखा जाए तो ये अच्छा ही हुआ, इसी बहाने मुझे तुमसे मिलने का मौका मिल गया। अब डेंजी टीना से पूछता है कि ये अजीब सा आदमी के साथ तुम कहाँ जा रही हो? तो टीना उसे बताती है कि वो जो स्पिरिट स्टोन माउंटेन पर जा रहे हैं। फिर देव खड़ा होकर डेंजी के पास जाता है और उससे कहता है कि तुम लोगों की बातें मुझे थोड़ी अजीब लग रही है, वैसे तुम्हारा नाम क्या है? तो डेंजी कहता है कि क्वार्टल। तो देव उससे कहता है कि अरे ये भी कोई नाम हुआ, कितना अजीब नाम है, चलो अब से हम तुम्हें डेंजी बुलाएंगे क्योंकि ये थोड़ा डोंकी सा मैचिंग मैचिंग लग रहा है। अब देव टीना से कहता है कि हमें यहाँ फालतू टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए और माउंटेन की तरफ निकलना चाहिए। अब डेंजी टीना से कहता है कि मैं भी वहीं जा रहा हूँ क्योंकि कल हमारे मरे हुए एंसेस्टर्स की एनिवर्सरी है, तो मुझे भी वहीं उनकी रिस्पेक्ट देने जाना होगा। तो अब देव ये सुनते ही उससे कह पड़ता है कि अगर तुम उधर चले जाओगे तो यहाँ तुम्हारे साले साहब का ख्याल कौन रखेगा। अब ये सुनकर डेंजी उससे कहता है कि पहले तो मैं मास्टर हूँ, तुम मुझसे थोड़ी तमीज से बात किया करो, और दूसरी बात ये कि उन लोगों को मैं अच्छे से सबक सिखा दिया है, अब अगले सीन में हम देखते हैं कि देव और टीना घोड़े पर बैठ जाते हैं और निकलने लगते हैं और उन्हें देखकर डेंजी पूछता है कि क्या तुम दोनों एक साथ घोड़े पर जाओगे? तो देव कहता है कि हाँ। अब ये सुनकर डेंजी थोड़ा उदास हो जाता है और सोचता है कि टीना ने इसके साथ दोस्ती क्यों की। लेकिन अब डेंजी भी वहीं जा रहा था तो उससे कहता है कि हमारे घोड़े पर 3 लोग भी बन सकते हैं, अगर तुम्हें चलना हो तो हमारे साथ चल सकते हो। पर डेंजी कहता है कि नहीं, वो माउंटेन बहुत दूर है और मुझे कल ही वहाँ पहुँचना है और इसे घोड़े से तो कल तक तो हम किसी हालत में नहीं पहुँच सकते। अब हम देखते हैं कि डेंजी अपने हाथ में रखे ब्रश से एक चीज ड्रॉ करता है और अपना पंखा उसमें डालता है। अब उसके पंखे का साइज बड़ा हो जाता है और वो उस पर चढ़ जाता है। फिर वो देव और जो टीना से उस पर आने को कहता है। अब हम देखते हैं कि वो तीनों उस फैन पर बैठकर माउंटेन की तरफ निकल पड़ते हैं। सीन चेंज होता है और हम उन सोल्जर की बॉडीज को देखते हैं जिन्हें हमने इस पार्ट के स्टार्टिंग में देखा था। और दूसरी तरफ हम मैक्स को देखते हैं जो कि उन बॉडीज को देखकर शॉक था। अब उसकी नजर वहीं एक दीवार पर पड़ती है जिस पर लिखा था कि वो बच्चा कोई मामूली बच्चा नहीं है, उसे कम समझने की गलती मत करना, मैं मास्टर वैंग को सब बताने जा रहा हूँ।
कैन को देखते हैं जो कि उदास होकर बैठा था और सोच रहा था कि अगर किसी तरह देव उसके साथ हो जाता तो वो अपने राज्य कितना मजबूत और ताकतवर बना पाता। और तभी वहाँ पर एक आदमी आता है। ये वही आदमी था जो कि देव और टीना के घर में उन्हें खाने के लिए पूछने गया था। अब वहाँ आदमी कैन को बताता है कि वो दोनों मेहमान यहाँ से भाग चुके हैं। अब पहले तो कैन को थोड़ी चिंता होती है पर फिर वो बहुत जोर से हंसने लगता है। अब ये देखकर उस आदमी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था। अब कैन अपने मन में सोच रहा था कि मैंने जैसा सोचा था वैसा ही हुआ। अब हम देखते हैं कि वहाँ हल्की सी हवा चलने लगती है और वहाँ पर मैक्स आ जाता है और उसे देखकर कैन उससे पूछता है कि क्या हुआ, तुम इतनी चिंता में क्यों लग रहे हो? तो अब मैक्स उसे बताता है कि किसी ने हमारे को 6 इमॉर्टल सोल्जर को मार दिया। अब ये खबर जैसे ही कैन सुनता है तो बहुत ज्यादा शौक हो जाता है और खड़ा हो जाता है और कहता है कि ऐसा कौन कर सकता है, ऐसा कौन है जो भी हमारे पेंगलाई के लिए दुश्मन बनकर आया है। अब मैक्स कैन को एक लेटर देता है और कहता है कि ये लेटर उनमें से एक सोल्जर की वाइफ ने लिखा था। अब उस लेटर में लिखा है कि मास्टर कैन, मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आपको कुछ भी करके उनका बदला लेना होगा। और फिर मैक्स भी अपने घुटनों के बल होकर कैन से कहता है कि हमें हमारे इमॉर्टल्स भाइयों का बदला लेना होगा। अब कैन कहता है कि तुम चिंता मत करो, हम भी बदला लेने की पूरी तैयारी करेंगे। अब पीछे बैठा आदमी कहता है कि अगर उन्होंने हम पर फिर से हमला करा तो। अब ये सीन यही खत्म हो जाता है। अगले सीन में हम रूबी को देखते हैं जो कि रात के समय आग ताव रही है और हम हैमर को एक पार्ट भी उसके पास ही रखा है। और फिर वहाँ पर एक सोल्जर आता है और रूबी को बताता है कि पेंगलाई के 6 इमॉर्टल सोल्जर को वेस्ट टेम्पल एरिया में मार दिया गया है। अब ये सुनकर रूबी उससे कहती है कि अब मुझे नहीं लगता कि कैन कुछ कर पाएगा। अब रूबी उस सोल्जर से कहती है कि तुम्हें मेरा इसमें साथ देना होगा। वो सोल्जर भी कहता है कि जी हाँ, और रूबी को एक लेटर और एक मैप देता है और कहता है कि हमें ये नया ऑर्डर मिला है। और वो लेटर उसे रूबी के डैड मतलब कि टैंग राज्य के किंग ने रूबी को देने के लिए कहा था।
अब रूबी उससे पूछती है कि अच्छा तो इसमें क्या लिखा है, पर वो सोल्जर कहता है कि मुझे ये लेटर पढ़ने की परमिशन नहीं है। फिर अब रूबी उसे वो लेटर लेकर पढ़ती है और शॉक हो जाती है और फिर कहती है कि डैड पागल हो गए हैं क्या। अब ये सुनकर सोल्जर उससे कहता है कि क्यों, ऐसा क्या लिखा है इसमें, क्या करने को कहा है उन्होंने। अब ये सुनकर रूबी उससे कहती है कि तुम मुझे बताओगे कि मुझे क्या करना चाहिए। अब वो सोल्जर घुटने के बल होकर रूबी से माफी मांगता है। अब रूबी उससे पूछती है कि तुम्हें क्या लगता है इस सब के बारे में। अब वो सोल्जर उससे कहता है कि हमारा टैंक गेट हमारे यहाँ के राजा जिशियान ने बनाया था और इसका काम राजा की प्रोटेक्शन करना था और गलत लोगों को उनसे दूर रखने का था। अब रूबी उसे कहती है कि हाँ तुम बिल्कुल सही बोल रहे हो। अब टैंग और पेंगलाई की लड़ाई हुई थी तो बहुत सारे सोल्जर्स मारे गए थे और तब मैं सिर्फ 14 साल की थी और मैं बहुत ज्यादा कमजोर थी, लेकिन मुझे अब भी टैंग डायनेस्टी का प्रिंस बना दिया गया। अब मुझे कंफर्म तो नहीं पता कि पेंगलाई आखिर क्या चाहता है, पर मेरे हिसाब से वो सिर्फ तबाही ही चाहते हैं। अब हम देखते हैं कि रूबी अपनी बात खत्म करके उस हैमर के उस पार्ट को उठाने के बाद कहती है कि ये तो अच्छा है कि अभी हमें हैमर की वजह से पूरा पेंगलाई ही अस्त व्यस्त पड़ा हुआ है। अब सोल्जर उससे पूछता है जी अब आगे क्या करना होगा, तो फिर रूबी उससे बोलती है कि अब एग्जीक्यूशन का लेटर तो आ चुका है, अब अंकल को बॉर्डर टाउन जाकर पता जाना पड़ेगा, अब बाकी मुझे नहीं पता कि आगे क्या होगा। अब ये सीन वहीं पे खत्म हो जाता है और फिर हम मैक्स को देखते हैं जो कि एक आदमी से जबरदस्ती पूछने की कोशिश कर रहा था कि देव कहाँ है, पर वो आदमी कहता है कि वो पहले ही यहाँ से जा चुका है, मुझे नहीं पता कि वो लोग कहाँ गए हैं, प्लीज मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो। अब मैक्स बहुत जोर से चिल्लाता है कि तुम जहाँ कहीं भी हो मैं तुम्हें किसी हालत में ढूंढ ही लूंगा।
देव, टीना और डेंजी लिंगजियान माउंटेन पर पहुंच चुके हैं। अब हम आपको बता दें कि ये माउंटेन के बारे में और इस माउंटेन पर आने के लिए उन्हें मास्टर ने कहा था। अब हम देखते हैं कि माउंटेन की तरफ वेस्टर्न शिया और दूसरी तरफ सॉन्ग डायनेस्टी का राज जुड़ा हुआ है। अब टीना उस माउंटेन को देखने के लिए आगे बढ़ती है और डेंजी भी उसकी तरफ आने को आगे बढ़ता है, लेकिन देव अपने हैमर के डंडे से वहीं पर उसे देता है और कुछ देर बाद वो माउंटेन पहुंच जाते हैं, जहां पर कि वो माउंटेन पर उतरते हैं और टीना आगे आगे जाती है तो डेंजी उसके कुछ कहने के लिए आगे आना चाहता था, लेकिन देव फिर से अपना डंडा अंडा दे देता है, पर इस बार डेंजी उस अलग कर देता है और आगे बढ़ता है और कहता है कि मैं मेरे पूर्वजों के एनिवर्सरी में जा रहा हूँ, तो मैं तुमसे बाद में मिलूंगा। और इसके कहने के बाद वो दूसरे रास्ते पर चला जाता है। अब टीना और देव दोनों अकेले ही आगे बढ़ते हैं और थोड़ी दूर चलने के बाद देव कहता है कि ना जाने वो आदमी हमें कहाँ छोड़कर चला गया। फिर देव टीना से पूछता है कि क्या तुम्हें रास्ता पता है, लेकिन टीना कोई जवाब नहीं देती और आगे बढ़ती जाती है। अब देव टीना से कहता है कि वो आदमी तुम्हें मैं बता रहा था कि उसको उसके पूर्वजों के एनिवर्सरी में जाना है, क्या तुम्हारे और उसके बीच में कुछ चल रहा है? तो टीना कहती है कि नहीं, वो बस एक दूसरे को जानते हैं। अब देव उससे कहता है कि हाँ, लोगों को एक दूसरे को तो जानना ही चाहिए। और इतना कहने के बाद देव आगे बढ़ जाता है।
अब रात हो चुकी थी और वो चलते जा रहे थे और फिर देव टीना से कहता है कि हमें कितने दूर और चलना पड़ेगा। फिर टीना देखती है कि वो जगह पर पहुंच चुके हैं। वो तुरंत देव को बताती है और अब जैसे ही देव ये बात सुनता है उसके चेहरे पर खुशी आ जाती है क्योंकि अब उसे और नहीं चलना पड़ेगा। लेकिन जब वो उस जगह को देखता है तो कहता है कि ये कैसी जगह है, मैंने तो सोचा था कि यहाँ पर मुझे सुंदर लड़कियाँ और पावरफुल डिवाइन वेपन्स देखने को मिलेंगे, मगर यहाँ तो सब टूटा फूटा पड़ा है। अब हम देखते हैं कि देव आगे बढ़ता है और जोर से आवाज लगाता है कि क्या यहाँ पर कोई है, देखो तुमसे मिलने को कोई आया है, लेकिन वहाँ पर कोई नहीं होता। और अब देखते हैं कि सामने बना एक डिवाइन पिलर में से एक स्टोन गिरता है और उसे देव तुरंत पीछे जाता है। अब टीना वहाँ से आगे की ओर भागती है और देव से भी भागने को कहती है और बोलती है कि चलो ये जगह गिरने वाली है। अब वो दोनों भागते भागते सीधा उसकी जगह के अंदर चले जाते हैं और अब अंदर पहुंचकर वो देखते हैं कि सामने एक बड़ा सा घर बना हुआ है। अब टीना देव से कहती है कि मुझे तो यहाँ पर थोड़ी थोड़ी सी ठंड लग रही है। तो फिर देव उसे कहता है कि नहीं, ये ठंड नहीं है, ये जगह रात के कारण बहुत हॉरिबल है, इसलिए यहाँ थोड़ी ठंड फील हो रही है। अब देव टीना से कहता है कि मैंने इस जगह के बारे में क्या क्या सोचा था, मगर ये तो बिल्कुल वैसा है ही नहीं। अब टीना उस घर के अंदर जाने लगती है और देव उसे रोकता है और कहता है कि हमें अंदर नहीं जाना चाहिए, शायद वो जगह कहीं और हो जहाँ हमें जाना हो, क्या पता अंदर क्या हमारा इंतजार कर रहा हो। लेकिन हम देखते हैं कि टीना उसकी बात नहीं सुनती और अंदर चली जाती है और अंदर से उन्हें एक दूसरा रास्ता मिलता है जिससे कि वो एक कब्रिस्तान में पहुंच जाते हैं। और हम बता दें कि उन्हें उस कब्रिस्तान में ही आना था। अब वो एक कब्रिस्तान था इसलिए वहाँ पर पूरे में कब्र और हड्डियाँ पड़ी हुई थी और ऐसा लग रहा था कि जैसे कि वहाँ पर कभी कोई लड़ाई हुई हो, क्योंकि वहाँ अलग अलग प्रकार के हथियार डले हुए थे और देव और टीना भी वहाँ एक हथियार लेने ही आए थे। अब देव उस जगह को देखकर कहता है कि अरे वाह, यहाँ तो हथियारों का खजाना पड़ा हुआ है, ना जाने कितने प्रकार के हथियार यहाँ होंगे। अब देव वहाँ पर एक तलवार को उठाता है पर वो उसे वापस रख देता है। हम देखते हैं कि देव आगे बढ़ता है, जिस वेपन को वो लोग ढूंढ रहे थे वो उन्हें कहीं नहीं मिल रहा था, लेकिन फिर उसे वहाँ पर एक कब्र दिखती है और उस पर उस वेपन का नाम भी था। अब वो टीना को बुलाता है, फिर टीना आती है और देव उसे बताता है कि ये देखो यहाँ पर एक निशान है और वेपन को यही लगाया जाता है, लेकिन वेपन यहाँ नहीं है, शायद कोई उसे चुरा कर ले गया होगा। लेकिन हम देखते हैं कि देव ने अपने हैमर वाले डंडे से उस कब्र को टच कर दिया था। अब टीना उसे मना करती है कि ऐसा मत करो, लेकिन अब देर हो चुकी थी और हम देखते हैं कि पूरी कब्र टूटने लगती है और उसमें से बहुत तेज लाइट निकलती है और कब्र में से आवाज भी आती है कि किसने एक लड़की को सोते हुए उठाया। और अब वो आवाज सुनकर देव टीना के पीछे छुप जाता है। टीना कहती है कि छुपने की कोई जरूरत नहीं है, अब लाइट बंद हो गई है। लेकिन तभी अचानक से देव को बहुत ज्यादा पेन होने लगता है और वो खड़ा हो जाता है और कहता है कि मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा। लेकिन फिर अचानक से ही दर्द बंद हो जाता है। फिर देव देखता है कि लाइट निकलना बंद हो गई है और फिर वो टीना से पूछता है कि क्या तुम्हें भी इसमें से कुछ आवाज आई थी।
तो टीना उसे कहती है कि हाँ आई थी। तो अब देव उस कबर में से होल हुआ था उसमें अपना हाथ डालकर देखता है तो उसमें से फिर से लाइट निकलने लग जाती है। अब लाइट के साथ साथ उसमें से एक एक्स भी निकलती है जो कि वही वेपन थी जिसके लिए देव और टीना आए थे। लेकिन हम देखते हैं कि उस एक्स के निकलने के बाद वो देव और टीना पर हमला कर देती है, लेकिन सही वक्त पर टीना अपनी स्वॉर्ड से उसे रोकती है। लेकिन एक्स की पावर इतनी ज्यादा थी कि टीना और देव दोनों ही पीछे फेंक जाते हैं। फिर हम देखते हैं कि अब वो एक्स वापस से कबर के ऊपर जाती है और एनर्जी को रिलीज करने लगती है। उस ग्रेव के अंदर से जो एक्स निकली थी उस एक्स से एक लड़की निकली आती है जिसका नाम मिजुमी है। और फिर वो टीना और देव से पूछती है कि तुम कौन हो। फिर देव टीना उससे बोलता है कि ये तो बिल्कुल मेरे हैमर की तरह है, ये भी वेपन में से निकली है। अब इतने में मिजुमी टीना पर अटैक कर देती है और टीना को पीछे होना पड़ता है। अब देव टीना से पूछता है तुम ठीक तो हो, लेकिन टीना देव की बातों का जवाब नहीं देती और अपनी आई स्वॉर्ड बना लेती है और मिजुमी पर अटैक करने लगती है और फिर मिजुमी भी उसे फाइट करने लगती है। फिर हम देखते हैं कि देव उनकी खतरनाक फाइट को देखकर कह रहा था कि इन लोगों से ज्यादा मेरी हैमर गर्ल शांत है। अब देव को अपने हैमर की याद आ गई थी, इसलिए वो मिजुमी से पूछता है क्या तुम्हें मेरे हैमर के बारे में कुछ पता है। फिर मिजुमी अपनी एक्स को टीना से लड़ते हुए छोड़कर देव के पास आती है और देव से कहती है कि तुम हमें हमारी लड़ाई के बीच डिस्टर्ब क्यों कर रहे हो, अगर तुम चाहते हो तो तुम भी मुझसे फाइट कर सकते हो। अब देव ये सुनकर कहता है कि नहीं, मैं एक छोटी सी गर्ल को ऐसे नहीं मार सकता। अब मिजुमी कहती है कि तुम्हारे मारने से मुझे कुछ नहीं होने वाला। अच्छा तुम्हें यकीन नहीं हो रहा होगा, एक काम करो तुम मुझ पर अटैक करो। अब देव कहता है कि तुम ये क्या कह रही हो, मैं तुम पर डायरेक्ट अटैक नहीं कर सकता। फिर मिजुमी उससे कहती है कि तुमने मुझ पर अटैक नहीं किया तो फिर मेरे अटैक के लिए तैयार हो जाना। अब देव कहता है कि ठीक है, जैसा तुम चाहो। फिर मिजुमी अपनी एनर्जी को रिलीज करके अपनी बॉडी के आसपास लगा लेती है, जिससे अगर कोई उस पर अटैक करता है तो उसे ज्यादा असर नहीं होता। लेकिन हमको तो पता ही है कि देव कितना स्ट्रांग है। अब जैसे ही वो मिजुमी को पंच मारता है तो मिजुमी दूर फेंक जाती है और कहती है कि अभी तक मुझे कभी भी इतना पावरफुल इंसान नहीं मिला। और मिजुमी के जाते ही उसकी एक्स जो कि टीना के साथ लड़ाई कर रही थी वो खुद ब खुद रुक जाती है। अब देव टीना से कहता है कि इस दुनिया में न जाने कितने अजीब चीज है। फिर टीना उससे कहती है कि हमें यहाँ से चलना चाहिए। तो देव कहता है कि यहाँ से निकलने से पहले मुझे यहाँ के बारे में थोड़ी सी जानकारी तो दे दो। अब टीना उसे कहती है कि जिससे तुमने अभी हराया है वो बहुत ही पावरफुल वेपन स्पिरिट थी। अब देव कहता है कि मुझे तो ये सब पता है, पर वो लड़की उस वेपन के अंदर क्या कर रही थी। अब टीना उसे बताती है कि स्कूल सेक्ट 18 पार्ट्स में डिवाइड है और ऐसी टोटल 18 ब्लेड्स हैं और हर एक ब्लेड में एक स्पिरिचुअल स्पिरिट रहती है। इस तरह 18 ब्लेड्स में टोटल 18 स्पिरिचुअल स्पिरिट है और इन सब वेपन की लोकेशन अलग अलग जगह पर है।
अब देव ताली बजाकर उससे कहता है कि अरे तुमने पहली बार इतना बोला होगा, तुम मुझे एक बात बताओ कि तुम कभी बोर नहीं हो जाती चुपचाप रहकर। फिर हम देखते हैं कि देव उस ग्रेव के पास जाता है जहाँ पर उन्हें एक्स मिली थी और वहाँ पर जाने के बाद उस ग्रेव को चेक करने लगता है और कहता है कि जब मैंने हैमर को निकाला था तब मुझे ऐसा ही कुछ मिला था, तो शायद इसमें मुझे दूसरे वेपन्स के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन मिल जाए। अब देव उस ग्रेव को चेक कर रहा था और तभी वहाँ एक्स गर्ल्स मिजुमी आ जाती है और वो कहती है कि इन सब वेपन्स को सिर्फ वही निकाल सकता है जिसने कि हमारी सीक्रेट टेक्निक सीखी हो और तुमने ऐसा अभी अभी किया है, इसका मतलब तुम हमारे टेक्निक्स पता है, तो मुझे बताओ कि तुम कौन सी जनरेशन के हो। अब देव उसे बताता है कि वो 339th generation का है। अब मिजुमी समझ जाती है और कहती है कि अच्छा तो तुम्हें स्पिरिट सेक्ट का हेड बनना है, और इतना कहते ही मिजुमी देव के ऊपर अटैक कर देती है। लेकिन हम देखते हैं कि टीना मिजुमी के अटैक को रोक देती है और फिर मिजुमी से पूछता है कि मुझे मेरा हैमर नहीं मिल रहा है, क्या तुमने उसे कहीं देखा है? वो गॉड ऑफ वॉर हैमर है। अब मिजुमी कहती है कि मुझे फालतू बात नहीं करनी है, मेरा ध्यान लड़ाई पर है। और फिर फिर से उन दोनों में लड़ाई चालू हो जाती है। अब देव फिर बीच बोल पड़ता है कि उसका नाम हैमर नहीं है, ये मैंने उसे दिया था। अब मिजुमी रुकती है और टीना को भी रोक देती है और फिर देव से कहती है कि तुम में थोड़ा सा भी दिमाग नहीं है क्या, हम लड़ाई कर रहे हैं, हमें बार बार बीच में डिस्टर्ब मत करो। अब देव उससे कहता है कि ओके ठीक है, लेकिन मुझे मेरे कुछ सवाल का जवाब दे दो, फिर मैं तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करूंगा। अब मिजुमी मान जाती है और कहती है कि जल्दी जल्दी पूछो। अब देव पहले क्वेश्चन पूछता है कि मुझे अगर स्पिरिट को बदलना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा। अब मिजुमी कहती है कि पहले वाली स्पिरिट को मार दो। अब देव कहता है कि क्या ऐसा नहीं हो सकता कि स्पिरिट खुद से उसे छोड़ना चाहे तो? अब मिजुमी कहती है कि नहीं, जब तक स्पिरिट जिंदा है तब तक दूसरी स्पिरिट नहीं जा सकती। अब देव उससे पूछता है कि क्या तुम्हें मेरे हैमर के बारे में कुछ पता है? तो अब मिजुमी गुस्सा हो जाती है और कहती है कि अगर मेरे को कुछ पता होता तो मैं अब तक बताना देती, लेकिन अब मैंने फैसला कर लिया है कि अब मैं तुम्हें दोनों को ही मारूंगी। अब टीना आगे बढ़ती है पर देव उसे रोक देता है और खुद आगे बढ़ता है और कहता है कि ठीक है तो लड़ो मुझसे। लेकिन मिजुमी मना करती है और कहती है कि पहले मैं इस लड़की को हराऊंगी। फिर देव कहता है कि ठीक है और टीना को जाने देता है। अब उनके बीच में चालू हो जाती है, लेकिन थोड़ी देर बाद मिजुमी टीना को रोकती है और कहती है कि अगर ऐसे ही हम लड़ते रहे तो ये फाइट कभी खत्म नहीं होगी, इसलिए हम एक डील रखते हैं, अगर तुम पहले हारी हो तुम मेरी स्टूडेंट बन जाना। लेकिन मिजुमी इतना कह ही रही थी कि हम देखते हैं कि वहाँ देव आ जाता है और कहता है कि तुम मेरी स्टूडेंट को अपनी तरफ क्यों कर रही हो, और अगर हारने पर ऐसा कुछ करना पड़ता है तो तुम याद करो अभी अभी जब तुम मुझसे फाइट कर रही थी तो मैंने तुम्हें एक पंच में हरा दिया था। तो मिजुमी कहती है कि हाँ। तो फिर देव कहता है कि तो फिर तुम्हें मेरे स्टूडेंट बनना चाहिए कि नहीं। अब ये सुनकर मिजुमी देव के सामने घुटने टेक देती है और कहती है कि जी मास्टर। अब देव उससे कहता है कि तुम्हें मेरे सामने ऐसा करने की जरूरत नहीं है, तुम मुझे एक बात बताओ कि मैं जब यहाँ आया तो मैंने यहाँ पर और 5 ग्रेव स्टोन्स देखे थे, तो क्या उन पांचों में और दूसरे वेपन्स होंगे क्या? अब मिजुमी कहती है कि मास्टर उन 5 में और बाकी के वेपन और उनकी स्पिरिट्स होंगी। अब देव ये सुनकर सोचता है कि 5 और स्पिरिट्स मतलब 5 और गर्ल्स। अब वो इतना सोचते ही तुरंत खुशी के साथ भागता है और सारे ग्रेव स्टोन से पंच करने लगता है, लेकिन किसी से भी कुछ भी नहीं निकल रहा था। अब देव थक कर एक ग्रेव पर रुकता है अब मिजुमी आकर उसे बताती है कि अगर तुम इनमें से वेपन निकालना चाहते हो तो तुम्हें बहुत ताकत की जरूरत पड़ेगी। अब देव उससे कहता है कि अच्छा, मुझे लगा नहीं था कि इतनी ज्यादा पावर लगेगी। अब हम देखते हैं कि देव और ज्यादा पावर के साथ पंच मारता है और उस ग्रेव में से एक लाइट निकलने लगती है और वो लाइट बिल्कुल वैसी थी जैसी कि एक्स के टाइम पर निकली थी। अब मिजुमी देव को बताती है कि तुमने सिल्वर सेक्ट को खोल दिया है, इस वेपन को ताकत के मामले में टॉप 3 पर माना जाता है।
ग्रेव को ओपन करने के बाद एक लड़की उसमें से निकलती है। वो लड़की भी मिजुमी की तरह ब्लेड स्पिरिट थी। अब वो स्पिरिट कहती है कि मुझे डिस्टर्ब करने की कोशिश किसने की। फिर मिजुमी देव की तरफ उंगली करके कहती है कि इसने ही आपको उठाया है। फिर देव स्पिरिट को देखकर कहता है कि अगर तुम सच में ताकतवर हो, इसका मतलब तुम्हें हराने में मुझे बहुत मुश्किल होगी। फिर हम देखते हैं कि वो स्पिरिट देव पर अटैक करने लगती है, लेकिन देव उस पर अटैक नहीं करता क्योंकि उस ग्रेव को तोड़ने में देव की सारी एनर्जी चली गई थी, इसलिए अब वो वहाँ से भागने की कोशिश करता है। लेकिन स्पिरिट ने अपना अटैक पहले ही कर दिया था, पर देव फिर भी उससे दूर हो जाता है और बच जाता है। और देव कहता है कि हम फिर कभी फाइट कंटिन्यू करेंगे, पर वो स्पिरिट बात के मूड में नहीं थी और देव पर अपना भाला फेंक देती है, लेकिन किस्मत से वो भाला देव को नहीं लगता। फिर मिजुमी देव से कहती है कि तुम इतने कमजोर कैसे हो गए, क्या तुम एक्टिंग कर रहे हो? अगर ऐसा है तो एक्टिंग मत करो, क्योंकि अगर तुम नाजुमी को हरा दोगे तो तुम इसे भी अपना डिसिपल बना सकते हो, और अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हें इसे हराने में प्रॉब्लम हो रही है तो अपना माउंट खोल दो, उससे शायद तुम्हें ज्यादा ताकत मिल जाए। अब देव उससे कहता है कि ये अभी पॉसिबल नहीं है, इसके लिए टाइम लगता है। अब मिजुमी देव से कहती है कि अगर ऐसा है तो तुम दोनों में से कोई एक ही जिंदा बचेगा। अब हम देखते हैं कि वो स्पिरिट जिसका नाम हमें नाजुमी पता चल रहा है वो देव पर हमला कर देती है, पर तभी टीना आगे आती है और नाजुमी पे अटैक रोक देती है। उसके बाद टीना अपनी दोनों आइस स्वॉर्ड को एक्टिवेट करके नाजुमी के अटैक को रोकने लगती है और फिर उनमें बहुत खतरनाक फाइट होने लगती है। दूसरी तरफ मिजुमी देव से बोलती है क्या तुम जमीन पर ऐसे ही पड़े रहोगी, ऐसे कैसे मास्टर हो तुम? अब देव उस ग्रेव से टिककर बैठ जाता है और कहता है कि मैंने तुम्हें कहा ना मैं अभी नहीं लड़ सकता। और फिर इतना कहकर देव कल्टीवेशन करने लग जाता है जिससे कि वो अपनी पावर को रीगेन कर सके। अब टीना ने भी देव को कल्टीवेशन करते हुए देख लिया था और अब वो अपनी दोनों स्वॉर्ड को नाजुमी की तरफ फेंकती है, लेकिन नाजुमी उन स्वॉर्ड को आराम से डॉज कर देती है और फिर कहती है कि सीक्रेट स्पिरिट ओपन टेक्निक की मदद से कोई भी स्पिरिट्स को बाहर निकाल सकता है, लेकिन ऐसा करने में कोई हमें हराने की पावर नहीं पा सकता। फिर नाजुमी टीना की तरफ देखकर कहती है कि मैं पहले उस लड़के को मारूंगी, उसके अपनी नींद पूरी करूंगी। अब इतना कहकर वो देव के ऊपर अटैक करने जाती है। अब भले ही देव कल्टीवेशन कर रहा था पर उसका ध्यान वहीं पर था। अब देव अपने पीछे देखता है और टीना से कहता है कि या तो तुम मुझे बचाओ और अगर तुम्हें लगता है कि तुम इसे नहीं हरा सकती तो जल्दी से यहाँ से भाग जाओ। अब टीना ये सुनकर सोचती है कि मैं मास्टर को ऐसे मरने नहीं दे सकती, मुझे कुछ करना ही होगा। और फिर टीना हवा में उड़ने लगती है और अपना एक बहुत खतरनाक अटैक करने की कोशिश करती है। हमें पता चलता है कि अभी तक ये अटैक उसने कभी नहीं किया था और इस अटैक को हर कोई नहीं कर सकता।
अब मिजुमी टीना को देखकर कहती है कि कहीं ये ब्लोइंग स्नो स्टाइल का अटैक तो नहीं। अब हम देखते हैं कि नाजुमी अपना भाला लेकर देव के पास आ गई थी और वो भाला देव को लगने ही वाला था, लेकिन तभी टीना की टेक्निक से नाजुमी अपनी ही जगह पर अचानक से रुक जाती है, क्योंकि टीना के अटैक से नाजुमी की बॉडी को अटैक के पहले ही जमा दिया था। और फिर टीना नाजुमी को अपनी तरफ खींचती है। अब मिजुमी टीना के अटैक को देखकर देव से कहती है कि मास्टर नाजुमी को माफ कर दीजिए, उसे नहीं पता कि सही क्या है और गलत क्या है, और वैसे भी उसने अभी तक आपको कोई चोट नहीं पहुंचाई थी, तो प्लीज उसे माफ कर दीजिए। अब देव टीना से कहता है कि रुक जाओ, उसे छोड़ दो, लेकिन टीना कहती है कि मैं इसे नहीं छोड़ सकती, मैंने ये टेक्निक आज पहली बार अप्लाई की है, इसलिए अब मैं इसे नहीं रोक पा रही हूँ। और फिर टीना देव से जाने को कहती है, मगर देव कहता है कि मैं तुम्हें यहाँ इसे नहीं छोड़ सकता। टीना उससे कहती है कि अब सिचुएशन मेरे कंट्रोल में नहीं है। और तभी वहाँ पर मास्टर आ जाते हैं जो कि देव से कहते हैं कि मैंने तुम्हें जो गेट जैसी दिखने वाली चीज दी थी, क्या तुमने उसे संभाल के रखा है? फिर देव अपने पास से उस चीज को निकालता है और मास्टर को दिखाता है। अब हम आपको बता दें कि कुछ एपिसोड पहले ही हमने देखा था कि मास्टर ने देव को वो चीज उनकी ही सेक्ट में दी थी। अब जैसे ही देव उनको वो गेट दिखाता है, मास्टर उसे कहते हैं कि अपनी आंखें बंद करके इसे अपने हाथों के बीच में रखकर इस पर ध्यान लगाओ और आसपास क्या हो रहा है उस सबको भूल जाओ। ऐसा करने से तुम स्पिरिचुअल टाइप पावर को ओपन कर पाओगे। अब देव मास्टर की बात मानकर बिल्कुल वैसा ही करता है। वो उस चीज को अपने हाथों के बीच में रख लेता है और उस पर ध्यान लगाना चालू कर देता है। अब मिजुमी उन्हें वहीं खड़ी खड़ी देख रही थी। फिर वो मास्टर से कहती है कि आप कौन हो और आपको स्पिरिचुअल टाइप और टेक्निक के बारे में कैसे पता है? ये तो हमारे सेक्ट की सीक्रेट ट्रेजर टेक्निक है। अब मास्टर उससे कहते हैं कि मैं इस लड़के का मास्टर हूँ और मैं स्पिरिट सेक्ट का 338th head हूँ। अब मिजुमी मास्टर को प्रणाम करती है और फिर मास्टर उससे कहते हैं कि मैं तो आराम कर रहा था, लेकिन फिर मुझे कुछ गड़बड़ सी महसूस हुई, मैंने सोचा कि जाकर देखूं कि क्या हो रहा है। वैसे क्या तुम मुझे बता सकती हो कि यहाँ पर क्या हुआ था? फिर मिजुमी उनसे कहती है कि जब मेरे मास्टर ने उस ग्रेव से स्पिरिट को बाहर निकालने के लिए हाथ बढ़ाया तो उनकी सारी शक्ति चली गई, जिसकी वजह से वो अब लड़ नहीं सकते थे और फिर वो स्पिरिट भी मास्टर के पीछे पड़ गई। अब इसलिए स्नो वुमन को उन्हें बचाने के लिए एक रेयर टेक्निक का यूज करना पड़ा। अब मास्टर ये सुनकर उसे कहते हैं कि देव ने कितना बेवकूफी वाला काम किया है। तो मिजुमी उनसे कहती है कि इसमें क्या बेवकूफी है, आपको भी जब सेक्ट का हेड बनना था तो आपने भी तो स्पिरिट से लड़ाई की होगी ना, क्योंकि उनको हराए बिना तो कोई स्पिरिट सेक्ट हेड बन ही नहीं सकता। लेकिन मुझे ये याद क्यों नहीं आ रहा कि आपने कभी मुझसे लड़ाई की थी या नहीं। अब मास्टर उसे कहते हैं कि ये स्पिरिट्स को हराने का रूल तो बहुत पहले ही खत्म कर दिया गया था, इसलिए तुम सब इतने टाइम से सो रही हो। वैसे मुझे एक बात बताओ कि टीना मतलब कि स्नो वुमेन कौन सी टेक्निक का यूज कर रही है? अब मिजुमी उनसे कहती है कि जीरो टेम्पो टेक्निक का यूज कर रही है। तो मास्टर कहते हैं कि अच्छा, ये वही टेक्निक है ना जिसे कि ब्लोइंग स्नो की छुपी हुई टेक्निक कहा जाता है। वैसे तुम्हें पता है कि इसके बारे में एक पुरानी कहानी भी है कि जब पेंगलाई के 8 इमोर्टल की जान खतरे में थी तब स्नो क्लेन ने किसी मेंबर से आकर ये टेक्निक का यूज किया था और इमोर्टल्स की जान बचाई थी। और मुझे तो यकीन ही नहीं होता कि आज के टाइम पर भी कोई इतनी पावरफुल टेक्निक का यूज कर सकता है। और अच्छा है कि टाइम पर यहाँ आ गया। अब तो बस देव से उम्मीद है कि वो स्पिरिचुअल टाइपॉड को ओपन कर पाए और सबको बचा पाए। अब मिजुमी मास्टर से कोई पुराने मास्टर की बात करती है तो मास्टर उसे बताते हैं कि ये तो बहुत पुरानी बात है और तुम इतने टाइम से सोई हुई हो इसलिए तुम्हें नहीं पता कि यहाँ क्या चल रहा है। जिस मास्टर की तुम बात कर रही हो उन मास्टर के बाद अभी तक ऐसा कोई मास्टर नहीं आया जो कि डिवाइन वेपन और स्पिरिचुअल कॉन्सीवेक्स को दोनों को ही साथ में कर पाए। जीतेंगे डायनेस्टी के किंग को देखते हैं जो कि आराम से बैठकर कुछ लिख रहे थे, पर तभी उनके पास एक आदमी आता है जो कि उनसे कहता है कि सब कुछ प्लान के मुताबिक ही हुआ है, मगर अब हमें आगे भी कुछ करना होगा। फिर किंग उससे कहते हैं कि तो क्यों ना हम सभी लोग को मार दें। अब वो आदमी उनसे कहता है कि आपने बिल्कुल सही कहा, लेकिन हमें थोड़ा चौकन्ना रहना पड़ेगा क्योंकि हम उनके सामने कोई भी सुराग नहीं छोड़ सकते। और एक बात समझ लीजिए कि ऐसे ही अगर हम लोगों को मारते रहे तो इससे कोई फायदा नहीं होने वाला, हमें प्रॉब्लम को जड़ के साथ खत्म करना पड़ेगा। अब किंग उस आदमी से कहते हैं कि हाँ आपने सही कहा। फिर वो आदमी कहता है कि देखिए मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिए क्योंकि ये आपके फायदे की ही बात है। अभी हमें पता है कि हैमर ऑफ गॉड को किसी ने निकाल दिया है और ये तो पक्का ही है जिसने भी उस हैमर को निकाला है वो रिऑक्सी फैमिली का ही कोई आदमी होगा। इसका मतलब ये हमसे कोई आदमी छूट गया है और अगर सच में रिऑक्सी की फैमिली का कोई आदमी आ चुका है तो वो आपके राज्य को भी बड़े ही आराम से हासिल कर लेगा। अब किंग ये सुनकर थोड़ा चिंता में आ जाता है। फिर वो आदमी किंग से कहता है कि आपकी बेटी तो आपकी सुनती ही नहीं है, आप उसे कंट्रोल में रखिए और अगर आप उसे कुछ काम कहते हैं तो उसे आपकी बात माननी पड़ेगी और अगर ऐसा ही चलता रहा तो मुझे यहाँ का किंग बदलना पड़ सकता है। अब किंग उससे कहते हैं कि नहीं नहीं, ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है, मैं इस चीज का पूरा ध्यान रखूंगा। फिर वो आदमी कहता है कि ठीक है, आप यहाँ का ध्यान रखिए, मैं इमॉर्टल पैलेवियन में जा रहा हूँ, मुझे वहाँ पर मेरा कुछ काम है। अब इतना कहते ही वो आदमी वहाँ से गायब हो जाता है। अब किंग चिंता में जाके अपनी जगह पर बैठ जाते हैं और फिर वहाँ पर उनकी एक सर्वेंट आता है और उनसे कहता है कि मैंने अभी अभी बाहर से सुना कि ड्रैगन का लड़का मतलब रिऑक्सी फैमिली का मेंबर अभी मारा नहीं है, वो अभी भी जिंदा है। तो किंग उससे कहते हैं कि हाँ, ये इमॉर्टल पवेलियन ने कुछ साल पहले यहाँ पर अटैक करके मुझे यहाँ का किंग बना दिया था, जिससे कि मैं उनकी हर बात मानूं और ये राज्य पर भी उनकी मर्जी चले। अब वो सर्वेंट उनसे कहता है कि ये कितना बुरा हुआ ना, जाने अभी प्रिंस कहाँ पर भटक रहे होंगे, सच में उनकी किस्मत इतनी बेकार थी, काश हमें हमारे प्रिंस मिल सकते हैं। अब किंग अपने मन में सोचता है कि मैं 18 साल से यहाँ का राज संभाल रहा हूँ, पर फिर भी हर कोई रिऑक्सी फैमिली के लिए कितना वफादार है, ये मेरे लिए बहुत बुरा होता जा रहा है।
अब वो सर्वेंट किंग से कहता है कि महाराज, हम लोग यहाँ पर मरने का इंतजार नहीं कर सकते, मैं यहाँ पर न जाने कितने टाइम से काम कर रहा हूँ, तो अगर आप मेरी बात मानो तो इस राज्य में एक स्कूल खुलवा दीजिए जिसमें कि हम हर किसी को सीक्रेट टेक्निक राइजिंग स्टार की प्रैक्टिस कराएंगे और फिर हम मौका मिलते ही सॉन्ग डायनेस्टी पर अटैक कर सकते हैं और जैसे ही हमें प्रिंस मिलेंगे तो हम उन्हें यहाँ का किंग बना देंगे। अब फिर से किंग सोचता है कि मुझे मेरी जगह के लिए क्या अब एक बच्चे को ढूंढना पड़ेगा और वो सिर्फ राजा इसलिए बनेगा क्योंकि उसके नाम से रियोक्सी आता है। अब दूसरी तरफ वो सर्वेंट इसी में लगा हुआ था कि जब प्रिंस मिल जाएंगे तब हमें करेंगे, फिर वो करेंगे। अब ये सब सुनकर किंग को बहुत गुस्सा आ रहा था और वो अपनी पावर का यूज करता है और उस सर्वेंट को मार देता है और फिर कहता है कि यहाँ का राजा सिर्फ मैं ही हूँ और कोई भी नहीं। अब वहाँ से सीन चेंज होता है और सीधा उसी माउंटेन पर चल जाता है जहाँ पर मास्टर देव, टीना, मिजुमी और नाजुमी थे। अब हम देखते हैं कि टीना का जीरो टेम्पर अटैक अभी और बढ़ते जा रहा है। टीना और नाजुमी दोनों ही पूरी तरीके से बर्फ में जम चुकी हैं और देव अभी भी स्पिरिचुअल गेट ओपन करने की कोशिश कर रहा है। अब वहीं पर खड़ी मिजुमी मास्टर से पूछती है कि क्या मास्टर स्पिरिचुअल गेट ओपन होने से ये दोनों बर्फ से ठीक हो सकते हैं? तो मास्टर उससे कहते हैं कि देखो, जीरो टाइम पर एक छुपी हुई कला है जिसमें कि कोल्ड टेक्निक का यूज होता है। दूसरी तरफ जो स्पिरिचुअल गेट है वो भी एक यांग सेक्ट का ये आइटम भी बहुत पुराना है, तो ये पॉसिबल तो है कि ये उस बर्फ को हटाकर इनको बचा सके। और अब हमें देखना होगा कि देव कितनी देर में इस गेट को ओपन कर पाता है, लेकिन इसमें भी एक दिक्कत है। अब मिजुमी उनसे पूछती है तो मास्टर उसे बताते हैं कि इस आइटम से हम सिर्फ वेपन स्पिरिट्स की ही बर्फ को हटा पाएंगे, पर टीना को खुद ही कुछ करना होगा। अब मिजुमी शॉक हो जाती है और कहती है कि क्या इसका कोई दूसरा उपाय नहीं है? तो मास्टर उसे कहते हैं कि इसका एक दूसरा उपाय है पर अभी कुछ काम नहीं आने वाला। फिर मिजुमी कहती है कि टीना के साथ क्या होगा, हमें कुछ करना चाहिए। अब मास्टर कहते हैं कि वो तो गेट खुलने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन पहले हमें नाजुमी को तो बचाना ही पड़ेगा क्योंकि इस टेक्निक की वजह से बॉडी अंदर से आइस बन जाती है और बहुत ही ज्यादा ठंडी हो जाती है। अब वो सब बातें कर ही रहे थे, इतने में देव स्पिरिचुअल गेट को ओपन कर लेता है और हम देखते हैं कि उस छोटे से गेट के अंदर से एक चीज निकलती है और वो चीज सीधी नाजुमी के पास जा रही थी और उस चीज में से एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल और तेज ऑरा निकल रहा था। अब मास्टर ये देखकर कहते हैं कि ये आइटम कितना पावरफुल है, ये अकेले ही इतनी पावरफुल टेक्निक को खुद काट रहा है। फिर हम देखते हैं कि नाजुमी अपने वेपन फॉर्म में आ जाती है और फिर उस स्पिरिचुअल गेट के अंदर चली जाती है। फिर देव मास्टर से पूछता है कि क्या मैंने सब ठीक से किया? तो फिर मास्टर से कहते हैं कि बहुत अच्छी, तुमने सब कुछ बिल्कुल सही से करा है। अब हम देखते हैं कि इस टेक्निक की वजह से देव की पूरी एनर्जी चली गई थी, वो वहीं पर गिर पड़ता है। फिर मिजुमी उसे उठाती है और फिर मास्टर से कहते हैं कि हमें यहाँ से चलना चाहिए और हमें टीना को भी बचाने का कोई रास्ता ढूंढना होगा। फिर वहाँ से निकल जाते हैं।
देव लेटा हुआ है और मिजुमी उसे पट्टी लगा रही है, तभी देव को होश आ जाता है और फिर मिजुमी देखती है कि देव के मुंह से खून निकल रहा है, तो वो मास्टर को बुलाती है। फिर मास्टर वहाँ पर आते हैं और कहते हैं कि ये नॉर्मल है, आखिर इसने इतनी पावर का यूज किया है तो ये तो होना ही था। फिर मास्टर वो ब्लड पोंछ देते हैं। फिर मिजुमी कहती है कि हमारे लिए कुछ खाने को लाती हूँ और फिर वहाँ से वो चली जाती है। अब मास्टर देव को एक बुक देते हैं और कहते हैं कि ये जियो एंग की बुक है। तो फिर देव उनसे पूछता है कि आखिर ये है क्या? तो मास्टर कहते हैं कि ये कोई मामूली चीज नहीं है, इसमें जो भी चीज लिखी हुई है तुम उनको ध्यान से पढ़ो।
अब देव मास्टर से टीना के बारे में पूछता है तो मास्टर कहते हैं कि वो अभी रेस्ट कर रही है, तुम पिछले 3 दिन से कोमा में थे, तुमने तुम्हारी पूरी बॉडी को डैमेज कर लिया है, इसलिए तुम्हें अभी रेस्ट करना चाहिए। फिर इतना कहकर मास्टर वहां से चले जाते हैं। उसके बाद देव उस बुक को पढ़ने लगता है। अब मास्टर बाहर आकर देखते हैं कि सामने से मिजुमी आ रही है खाना लेकर, तो वो उससे कहते हैं कि देव से टीना के बारे में कोई भी बात करने की जरूरत नहीं है, अभी उसे कुछ भी पता नहीं चलना चाहिए, हम वक्त आने पर उसे सब कुछ बता देंगे, इसलिए तुम एक छोटी सी भी बात में उसके सामने मत निकालना। फिर मिजुमी कहती है कि मास्टर हम ये सारी तो नहीं छुपा कर रख सकते ना। तो फिर मास्टर उसे कहते हैं कि नहीं, लेकिन हम उसे अभी नहीं बता सकते क्योंकि वो बहुत बड़ी चीज करने के लिए पैदा हुआ है और इस चीज से उसका माइंड डिस्टर्ब हो सकता है। अब मिजुमी मान जाती है और अंदर चली जाती है। अब अगले सीन में हम देख रहे हैं कि मास्टर टीना के आई स्टोन के पास खड़े हैं और उन्होंने उस स्टोन के नीचे आग लगा रखी है जिससे कि शायद वो बर्फ पिघल सके। और फिर हम देव को देखते हैं जो कि अपनी टेक्निक से प्रैक्टिस कर रहा है और उसी के पास में मिजुमी वहाँ पर खाना बनाकर लाई थी। और फिर मिजुमी देव से कहती है कि अब तुम ट्रेनिंग करते करते थक गए होंगे, इसलिए खाना खा लो। फिर देव वहाँ आता है और बैठ जाता है। फिर मिजुमी उससे कहती है कि पिछली बार इस गेट को जिसने ओपन किया था उसे पूरा एक दिन और एक रात लग गया था। अब ये सुनकर देव थोड़ा शर्मा जाता है। उसके बाद देव मिजुमी से कहता है कि गेट ओपन करते हुए मेरे हाथ दुखने लगे हैं, क्या तुम मुझे खाना खिला सकती हो? फिर मिजुमी शॉक हो जाती है क्योंकि वो एक वेपन स्पिरिट है और वेपन स्पिरिट से कोई इतने अच्छे से बात नहीं करता। फिर देव उससे कहता है कि तुम यहाँ पर बैठ सकती हो। अब मिजुमी वहाँ पर बैठ जाती है और देव को खाना खिलाने लगती है। अब देव सोचता है कि शायद इस बार मास्टर झूठ ना बोल रहे हों। फिर देव मिजुमी से कुछ ऐसी बात कर देता है जिससे वो शर्मा कर भाग जाती है। और हम देखते हैं कि मास्टर भी वहाँ पर आते हैं और देव से कहते हैं कि शायद अब तुम्हारी एनर्जी वापस आ गई है। और फिर देव उनसे कहता है कि टीना को भी बुला लो, हम सब मिलकर खाना खाएंगे। तो मास्टर उससे कहते हैं कि शायद अब मुझे तुम्हें सच बताना ही देना चाहिए कि टीना अभी तक ठीक नहीं हुई है, वो अभी भी वहीं पे जमी हुई है। अब ये सुनकर देव शॉक हो जाता है और कहता है कि ये आप क्या कह रहे हो, मेरी स्टूडेंट अभी प्रॉब्लम में ही है और मुझे बताया भी नहीं। फिर मास्टर कहते हैं कि वेपन स्पिरिट बहुत ही रेयर है तो उससे पहले बचना जरूरी था। अब ये सुनकर देव को और भी ज्यादा गुस्सा आ जाता है। वो कहता है कि मुझे भी उस जगह ले चलो, हमें अभी ही कुछ करना होगा। अब मास्टर उसे कहते हैं कि आपने आपको काबू में रखो, चिंता करने की कोई बात नहीं है। फिर उसके बाद मास्टर उसे टीना के पास लेकर जाते हैं। अब देखते हैं कि वहाँ पर आग लगी हुई है और मिजुमी उसमें लकड़ी डाल रही है। अब देव मास्टर से पूछता है कि ये क्या चल रहा है, तो मास्टर कहते हैं कि ये बर्फ को पिघलाने के लिए किया है। अब देव कहता है कि आपको पहले ही मुझसे बोलना चाहिए था, मैं इस बर्फ को एक पंच में ही पिघला सकता हूँ। अब मास्टर कहते हैं कि नहीं, ये कोई मामूली काम नहीं है, ये जीरो टेम्पर टेक्निक है। ये टेक्निक बहुत ही ज्यादा मुश्किल और प्राचीन मानी जाती है और इसे तोड़ने का मेरा हिसाब से सिर्फ एक ही तरीका है। अब देव कहता है कि तो जल्दी बताइए ना। तो मास्टर कहते हैं कि किंग स्वॉर्ड्स की जोड़ी ही शायद अब इसको रोक पाए। तो फिर मिजुमी कहती है कि मास्टर कहीं आप यिंग और यांग की बात तो नहीं कर रहे हैं? तो मास्टर कहते हैं कि हाँ। फिर देव कहता है कि हमें उसे ढूंढने के लिए जल्दी निकलना चाहिए।
अब अगले सीन में हम उसी जगह पहुंच चुके थे। फिर हम देखते हैं कि उस जगह पर जाने के लिए जो रास्ता है वो सिर्फ एक लोहे की चेन से बना हुआ है और जिसे भी वो पार करता है उसे उस पर चलकर जाना होता है और उस तरफ नीचे पूरी खाई है। अब देव तो ये देखकर डर जाता है, पर मिजुमी चेन पर खड़ी हो जाती है और देव से पूछती है कि मास्टर आपको ऊंचाई से डर लगता है? तो फिर देव उससे कहता है कि नहीं, मैं तो यहाँ पर आया ही उड़ने वाले फैन पर था। अब डेविस चेन पर चढ़ जाता है, मगर ऊंचाई के मारे वो बहुत ज्यादा डर रहा था, इसीलिए मिजुमी फिर उसे उठा लेती है और चेन को पार करने लगती है। अब चेन के एंड पर पहुंच के मिजुमी देव से कहती है कि मास्टर यही अरोसिट का रास्ता है। अब देव उस जगह को देखकर कहता है कि ये जगह तो मुझे बहुत बड़ी लग रही है। फिर मिजुमी कहती है कि हाँ ये बड़ी ही है और हमें अरोसिट जाने के लिए पहले लैंगशुआन के 7 स्वॉर्ड पवेलियन को पार करना पड़ेगा। और कहते हैं कि हर पवेलियन बहुत ज्यादा खतरनाक है, वहाँ पर शायद गॉड बीस्ट स्पिरिट्स भी रहते हैं। अब देव को उनके बारे में कुछ भी नहीं पता था। मिजुमी उससे कहती है कि ये सभी मैजिकल क्रिएचर होते हैं और अगर इनसे फाइट हो जाए तो बहुत संभल कर जाना पड़ता है। कि देव उस केव के अंदर जा चुका है और फिर मिजुमी मास्टर के पास आती है। तब मास्टर सोच रहे थे कि अगर देव वहाँ पर पहुँच जाता है और अपने प्लान में कामयाब हो जाता है तो इससे स्पिरिचुअल स्कूल फिर से रिवाइज हो सकता है। अब मिजुमी मास्टर के पास आती है और उनसे कहती है कि आप तो मास्टर के मास्टर हो, तो फिर आपने तो 9 सन्स स्पिरिचुअल टेक्निक की प्रैक्टिस की ही होगी, तो फिर आप क्यों नहीं गए 7 स्वॉर्ड पवेलियन में? तो अब मास्टर कहते हैं कि मेरे जो मास्टर थे और उनके जो मास्टर थे वो दोनों ही इसके में नहीं गए, तो फिर मैं अपनी जान खतरे में क्यों डालूं? अब इस बात पर मिजुमी उनसे कहती है तो आपको क्या लगता है कि मास्टर इस 7 स्वॉर्ड पवेलियन को पार कर पाएंगे? लेकिन फिर हम देखते हैं कि मास्टर एक जगह बैठ कर चुके थे और मास्टर कहते हैं कि अब हमें प्रार्थना करनी चाहिए कि बस देव उसको पार कर ले। अब ये देखकर मिजुमी कहती है कि मास्टर ने यानी कि देव ने बिल्कुल सही कहा था कि ये आदमी किसी काम का नहीं है। फिर हम देखते हैं कि डेंजी अपने फ्लाइंग फैन पर बैठकर वहाँ पर आता है और फिर मिजुमी उसे देखकर उससे पूछती है कि तुम कौन हो और तुम यहाँ पर आखिर कर क्या रहे हो? जिस पर डेंजी कहता है कि मेरा नाम क्वार्टल है, मैं किनलिन एकेडमी का डायरेक्टर हूँ और मैं यहाँ पर मेरे ओल्ड मास्टर को रिस्पेक्ट देने के लिए आया हूँ। अब मिजुमी पूछती है कि कौन मास्टर, जिस पर वो वही खड़े मास्टर जैक बोलते हैं कि एक स्टूडेंट जिसने किनलिन एकेडमी में ही ट्रेनिंग ली थी। अब मिजुमी थोड़ा सोचती है और कहती है कि कहीं आप मास्टर लाओ जियो जी की बात तो नहीं कर रहे हैं? जिस पर मास्टर कहते हैं कि हाँ, उनके अलावा आखिर हो भी कौन सकता है, वो इतने ग्रेट थे कि मेरे मास्टर भी उनसे मिलना चाहते थे, इसीलिए वो 7 स्वॉर्ड पवेलियन के अंदर गए थे, पर फिर वह कभी लौटकर ही नहीं आए। और इतना कहकर मास्टर सैड हो जाते हैं। फिर डेंजी उनसे पूछता है कि आप लोग जहाँ से आए हैं वहीं से दो लोग और भी आए थे, कहीं आप लोगों ने उन्हें इसके अंदर तो नहीं चले गए? अब गाइस डेंजी को यहाँ पर कुछ भी नहीं पता है, वो बस इसलिए ऐसा बोला क्योंकि मास्टर भी उसी जगह के हैं जहाँ का देव है, तो उसको लगा कि शायद टीना या देव अंदर गया होगा, इसलिए मास्टर यहाँ खड़े हैं।
अब मास्टर कहते हैं कि हाँ, देव अंदर गया है, जिस पर डेंजी कहता है कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था क्योंकि शायद यूकी अभी भी 7 स्टार पवेलियन की रक्षा कर रहा है और अगर ऐसा होता है तो वो देव को कभी भी अंदर नहीं जाने देगा, उसे पहले ही खत्म कर देगा। वैसे अगर देव शुरुआत में खत्म हो जाता है तो ये धरती जैसे अभी चल रही है वैसे नहीं चलेगी, मतलब कि यहाँ पर कई चेंज हो जाएंगे। अब ये सुनकर मिजुमी पूछती है कि आखिर ये यूकी है कौन? अब मास्टर उसे बताते हैं कि यूकी पेंगलाई इमॉर्टल पवेलियन का हेड कमांडर है और इसके साथ साथ अभी कोई भी कल्टीवेटर उसकी पावर के सामने नहीं टिक सकते हैं। अब इस पर मिजुमी कहती है कि मगर मैंने तो उसके बारे में कभी सुना ही नहीं, लेकिन अगर आप लोग ऐसा कह रहे हो तो इसका मतलब मास्टर को भी अंदर नहीं जाना चाहिए था, ये उनके लिए बहुत खतरनाक होगा। लेकिन फिर मास्टर कहते हैं कि हाँ, तुमने सही कहा, पर तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि उस लड़की की अभी तक की जिंदगी बहुत ज्यादा मुश्किल रही है और मुझे लगता है कि वो कुछ भी करके इसे पार कर ही लेगा। अब इससे मिजुमी की चिंता थोड़ी कम हो जाती है। फिर मास्टर कहते हैं कि अभी तक तो देव शायद फर्स्ट स्वॉर्ड पवेलियन मतलब कि जुआन आइस रिल्म में पहुंच भी गया होगा। वैसे उसकी रक्षा एक एशियंट बीस्ट करता है जिसका नाम है चोंगमिंग फिनिक्स। अब ये बात सुनकर मिजुमी कहती है कि आखिर ये चेंगमिंग फिनिक्स है क्या? फिर मास्टर एक बुक ओपन करते हैं और कहते हैं कि इस बुक के हिसाब से देखा जाए तो चोंगमिंग फिनिक्स एक एशियंट मतलब कि एक प्राचीन बीस्ट है जो कि अपने आकार में बहुत ज्यादा बड़ा है और उसके बारे में न जाने कितनी सारी अफवाहें तक फैली हुई हैं, लेकिन कुछ लोग उसे मानते नहीं कि ये सच है कि नहीं। मगर जितनी भी बातें और जितनी भी जानकारी हमें मिल रही है उसके हिसाब से देखा जाए तो ये बहुत पावरफुल और एक आकार में बहुत बड़ा पक्षी है और हमारे पूर्वजों ने इसे अभी रिफाइन करके और इसकी पावर बढ़ाकर इसे एक वेपन स्पिरिट में बदल दिया था। अब इसीलिए वो फर्स्ट पवेलियन की रक्षा करता है। अब ये बात सुनकर मिजुमी कहती है कि तो फिर तो मुझे मास्टर को बचाने के लिए अभी जाना चाहिए और इतना कहकर मिजुमी अंदर की तरफ भागने लगती है, पर मास्टर उसका रास्ता रोक कर देते हैं और कहते हैं कि तुम खुद भी एक वेपन स्पिरिट हो और अगर तुम स्वॉर्ड पवेलियन के अंदर जाती हो तो फिर तुम कभी भी वापस नहीं आ पाओगी। अब इस बात पर मिजुमी कहती है कि ये कैसा रूल हुआ, जिसने भी ये रूल बनाया है उसे ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए था कि स्पिरिट बॉडी को भी अपना हक होता है। लेकिन अब कोई तरीका नहीं था, इसलिए मिजुमी एक पत्थर पर उदास होकर बैठ जाती है। फिर डेंजी मास्टर से पूछता है कि टीना कहाँ पर है, तो मास्टर मिजुमी की तरफ देखते हैं और फिर डेंजी से कहते हैं कि जब हम यहाँ आए तो वो पहले ही कहीं जा चुकी थी, इसलिए हमें नहीं पता कि वो अभी कहाँ होंगी। अब यहाँ पर मास्टर ने डेंजी से झूठ कह दिया था। फिर डेंजी उनसे कहता है कि ठीक है तो अब मुझे भी चलना चाहिए और फिर वो अपने फ्लाइंग फैन पर खड़े होकर उड़ जाता है। अब उसके थोड़े दूर चले जाने के बाद मास्टर मिजुमी से कहते हैं कि ये लड़का भी टीना से प्यार करता है, इसलिए हम इसे कुछ भी नहीं बता सकते और यही इसके लिए अच्छा है। अब इतना कहकर मास्टर थोड़े उदास से लग रहे थे, तो फिर मिजुमी उनसे कहती है कि आप इतने उदास क्यों लग रहे हैं, क्या आपने इतनी जल्दी मास्टर पर भरोसा करना छोड़ दिया?
अब इसके बाद वो सीन आ जाता है जिसका मैं और शायद आप सभी भी इतनी देर से इंतजार कर रहे होंगे, क्योंकि अब अगले में हम देव को देखते हैं जो कि उस सेवन स्वॉर्ड पवेलियन के अंदर दौड़ते हुए एंटर कर रहा था। अब जैसा कि मास्टर ने बताया था कि पहले स्वॉर्ड पवेलियन की रक्षा चोंगमिंग फिनिक्स नाम का बीस्ट करता है और यह एक आइस पवेलियन है, वैसा ही यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। हम देखते हैं कि ये चारों तरफ बर्फ जमी हुई है और सामने एक आइस ट्री भी है, साथ ही साथ वहाँ पर एक स्टोन रखा हुआ है जिस पर कुछ लिखा भी है। अब देव उस जगह को देखकर कहता है कि ये जगह तो सच में इतनी सुंदर लग रही है। फिर हम वहाँ पर देखते हैं कि एक बड़ा वहाँ पर उड़ते हुए एक बर्ड आती है जो कि शायद चोंगमिंग फिनिक्स ही थी। अब देव उसे देखकर कहता है कि ये बर्ड भी कितनी ब्यूटीफुल लग रही है, मैं तो इस पर अटैक कर ही नहीं सकता, लेकिन टीना के लिए मुझे ऐसा करना ही होगा। इसलिए अब देव अपनी फायर पावर का इस्तेमाल करने लग जाता है और उस बर्ड की तरफ अटैक करता है। लेकिन वह देखता है कि उसका फायर अटैक तो काम ही नहीं कर रहा है क्योंकि वहाँ पर बहुत ज्यादा ठंड भी थी। और फिर बर्ड उसकी तरफ बढ़ती है लेकिन बर्ड अटैक नहीं करती। अब देव को समझ में नहीं आ रहा था कि ना जाने ये बर्ड क्या कर रही है। फिर वह सोचता है कि अब वो यहाँ पर ज्यादा देर नहीं रुक सकता क्योंकि ये जगह बहुत ज्यादा ठंडी है। अब देव उस बर्ड की तरफ देखकर उससे कहता है कि तुम आखिर कर क्या रही हो। फिर वो बर्ड हवा में उड़ने लग जाती है। अब देव सोचता है कि ये बर्ड आखिर ऐसा बिहेव क्यों कर रही है, आखिर ये मुझसे क्या कहना चाहती है। अब इतने में ही हम देखते हैं कि देव के हाथ पर वही आइस स्वॉर्ड आ जाती है जो कि सभी स्पिरिट वेपन्स में एक वेपन है। यह स्वॉर्ड उसे तब मिली थी जब हैमर गर्ल ने टीना से इस स्वॉर्ड को पकड़कर खा लिया था। अब वो स्वॉर्ड उसके हाथ पर आते ही वो बर्ड डांस करने लग जाती है। अब देव उसे देखकर उनसे कहता है कि ये अब आखिर ये क्या नया नाटक कर रही हो। फिर वो बर्ड फिर से हवा में उड़ती है और अपनी कुछ एनर्जी को देव पर डालती है, जिसकी वजह से देव के हाथ से वो स्वॉर्ड और बाहर आ जाती है और एक ऑरा भी देव के आसपास फॉर्म होने लगता है। फिर से देखकर देव को थोड़ा अजीब लग रहा था, इसलिए वो स्वॉर्ड को दूर फेंक देता है और कहता है कि ये तो वही स्वॉर्ड है जिससे कि उस दिन हैमर गर्ल ने खा लिया था। लेकिन फिर अचानक से देव को हैमर गर्ल की आवाज सुनाई देती है जो कि कह रही थी कि मास्टर मुझे बचाइए, मैं यहाँ पर बहुत ज्यादा तकलीफ में हूँ। अब देव ये सुनते ही शौक होकर आजू बाजू देखने लगता है, पर उसे हैमर गर्ल कहीं नहीं दिख रही थी। इसलिए देव को लगता है कि ये सब झूठ है। लेकिन फिर वो बर्ड देव को हवा में उठा लेती है और अपनी पावर का उस पर यूज करती है। जैसे ही देव की आंखें खुलती है तो उसी पेड़ के नीचे था जिसे कि हमने पिछले पार्ट में देखा था। अब देव उठकर बैठता है तो वो देखता है कि सामने जो बड़ी सी बर्ड थी वो बिल्कुल छोटी सी और क्यूट सी हो गई थी। अब देव उसको देखकर उसे उठाता है और कहता है कि अभी तो तुम इतनी ज्यादा बड़ी लग रही थी, लेकिन अब अचानक से इतनी छोटी सी कैसे हो गई हो। अब देव को आगे भी जाना था, इसीलिए वो ज्यादा छानबीन नहीं करता और खड़ा हो जाता है। लेकिन जैसे ही वो खड़ा होता है उसके बॉडी से आइस ऑरा निकलने लगता है।
अब देव उसे देखकर सोचता है कि ये क्या हो रहा है, लेकिन उसे मन ही मन थोड़ी खुशी भी हो रही थी क्योंकि उसे भी पावर महसूस हो रही थी। अब देव को आगे जाना था तो वो बर्ड को भगाने की कोशिश करता है, लेकिन वो बर्ड भाग ही नहीं रही थी। अब भगाते भगाते देव जंप करता है तो हम देखते हैं कि वो हल्का हल्का हवा में उड़ रहा था। फिर देव उस बर्ड से पूछता है कि क्या तुम मेरे साथ चलना चाहते हो। अब ये सुनकर वो बर्ड बहुत ज्यादा खुश हो जाती है, इसी वजह से वो उड़ने लगती है। तो देव कहता है कि ठीक है, आज से मैं तुम्हें अब मेरा पेट बनाकर रखूंगा। और फिर वह देव के कंधे पर बैठकर देव के साथ आगे बढ़ती है। अब देव ने फर्स्ट स्वॉर्ड पवेलियन तो पार कर लिया था, तो अब देखते हैं कि सेकंड स्वॉर्ड पवेलियन में क्या होता है। और फिर सेकंड स्वॉर्ड पवेलियन में एंटर करते वक्त देव सोचता है कि मुझे तो कहा गया था कि ये स्वॉर्ड पवेलियन बहुत ज्यादा खतरनाक है, पर यहाँ तो मुझे मजा आ रहा है। तो अब दूसरे स्वॉर्ड पवेलियन में पहुंचने के बाद देव देखता है कि चारों तरफ आग और लावा ही लावा है। अब पहले वाला आइस रिलेटेड था और अब फायर रिलेटेड आ गया, इसी कारण से अब देव को थोड़ी गर्मी लग रही थी। लेकिन वो बर्ड हवा में उड़ती है और देव के आजू बाजू एक स्नो शील्ड बना देती है, जिससे कि अब कितनी भी गर्मी क्यों ना हो पर देव को कुछ असर ही नहीं हो रहा था। अब वो थोड़ा आगे बढ़ता है और अचानक से उसके ऊपर कोई आग से अटैक कर देता है, मगर देव को कुछ भी नहीं हुआ था क्योंकि वो शील्ड अभी भी काम कर रही थी। फिर देव अपने आजू बाजू देखता है पर वहाँ पर कोई भी नहीं था, लेकिन हमें एक स्टोन दिखता है जो कि पहले स्वॉर्ड पवेलियन में भी था। अब देव उसे देख ही रहा था कि तभी उसको हैमर गर्ल की आवाज आती है जो कि देव से कह रही थी कि मुझे बचाओ मास्टर। अब देव चिल्लाता है कि तुम हो कहाँ? तो फिर हैमर गर्ल जवाब देती है कि मैं अभी विलेज में फंसी हूँ और इस विलेज का नाम चिंगयुन विलेज है। अब देव समझ जाता है कि ये तो उसी का विलेज है, लेकिन फिर वो कहता है कि विलेज तो बहुत दूर है। लेकिन फिर वो बर्ड इतना सुनते ही देव की बॉडी के अंदर एंटर हो जाती है, जिसकी वजह से हम देखते हैं कि देव के आजू बाजू बनी हुई शील्ड गायब हो जाती है और इस बार उसकी बॉडी से अब और भी ज्यादा पावरफुल आइस ऑरा निकल रहा था। साथ ही साथ अब देव के आइस विंग भी आ जाते हैं, जिसकी मदद से अब वो उड़ भी पा रहे थे। लेकिन अब प्रॉब्लम ये थी कि वो विंग्स बर्ड की वजह से आए थे, इसलिए उनका कंट्रोल बर्ड के पास था, इसलिए वो दोनों उसे सेम तरीके से मेंटेन नहीं कर पा रहे थे। लेकिन फिर कुछ देर में वो दोनों सही से मेंटेन करने लगे थे और दोनों ही उस सेकंड शॉट पवेलियन से निकलकर बाहर चले जाते हैं और निकल पड़ते हैं हैमर गर्ल को बचाने के लिए। अब वहां से सीन चेंज हो जाता है और अब अगले सीन में हम सीधे पहुंच जाते हैं देव के गांव में, जहां पर कि देव की मां रह रही थी। लेकिन अब वहां पर हम देखते हैं कि चारों तरफ आग लगी हुई है और रूबी और उसके कुछ सोल्जर्स आपस में बात कर रहे हैं। तो कुछ देर चलने के बाद वो लोग वहां से चलते जाते हैं और फिर वहाँ पर देव आ जाता है, जो कि अपने गांव को जला हुआ देखकर बड़ा शौक था। और फिर वो तुरंत अपने घर में जाता है और अपनी माँ को आवाज लगाता है, लेकिन उसकी माँ उसे कहीं पर भी नहीं दिख रही थी। तो वो दूसरे कमरे में चेक करता है पर उधर भी उसकी माँ नहीं थी। अब माँ के ना मिलने पर देव को थोड़ी चिंता होने लगती है, लेकिन तभी उस हैमर गर्ल की आवाज आती है। तो देव उससे पूछता है कि तुम आखिर हो कहाँ? तो फिर देव को पता चलता है कि वो चिंगयुन माउंटेन पर है। तो देव तुरंत चिंगयुन माउंटेन की तरफ निकल पड़ता है। अब थोड़ी देर बाद वो उस माउंटेन पर पहुंच जाता है और उसके बाद वो देखता है कि एक जगह पर हैमर गर्ल लेटी हुई है और उसकी बॉडी में से बहुत ज्यादा तेज ऑरा निकल रहा था। अब देव उसके पास आता है और उससे कहता है कि आखिर क्या हुआ?
तो हम देखते हैं कि वो हैमर हवा में उड़ने लगता है और हैमर गर्ल भी उसके अंदर चली जाती है। साथ ही साथ हैमर का नीचा वाला पार्ट भी वापस आ जाता है। फिर हैमर देव को अपनी पावर देने लगता है। अब पावर देने के साथ साथ जो कुछ भी हैमर गर्ल ने देखा था वो देव को दिखने लगता है। जहाँ पर हम देखते हैं कि रूबी का एक सोल्जर देव की माँ से कह रहा था कि हमें उस लड़के के बारे में बता दो, नहीं तो मैं तुम्हें मार दूंगा। देव की माँ कहती है कि तुम क्या बात कर रहे हो, मुझे कुछ नहीं पता है। अब वो सोल्जर देव की माँ पर अटैक करने ही वाला था कि तभी हैमर गर्ल वहाँ पर आकर देव की माँ को बचा लेती है। अब देव की माँ हैमर गर्ल से पूछती है कि तुम कौन हो, तो हैमर गर्ल अपने बारे में उन्हें बता देती है। अब हम देखते हैं कि फ्लैशबैक के साथ हैमर की पावर भी देव के अंदर आ गई थी, जिसके कारण अभी उसे कल्टीवेशन करना पड़ता है पावर को स्टेबल करने के लिए। अब देव अपनी माँ और गांव वालों के लिए बहुत दुखी था, लेकिन साथ ही साथ उसे बहुत जरा गुस्सा भी आ रहा था। फिर वो कहता है कि मैं किसी भी कीमत पर तुम्हें छोड़ूंगा ही नहीं, और यहीं पर वो अपनी एनर्जी को रिलीज करता है, जिसकी उसकी बॉडी से बहुत तेज एनर्जी निकलती है। इसी के साथ हमारा ये पार्ट ये भी खत्म हो जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और शेयर भी कर देना और हमारे इस प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना गाइस। अब मिलते हैं आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस, और यहाँ तक देखने के लिए thank you.